Hello everyone welcome to our YouTube channel audioverse the immortal warrior chapter 741 to 750 genetic warriors द्वारा पहने गए इस फुल बॉडी आर्मर को धनुष ने देखा था। कवच के पूरे सेट में कई भाग शामिल थे, लेकिन भले ही वे एक पूरे टुकड़े में इकट्ठे हुए थे, जोड़ बहुत लचीले थे और लड़ाई के दौरान चाल तेज थी, जबकि एक ही समय में इसके पहनने वाले की शक्ति में तेजी से वृद्धि हुई थी। ओह, क्या तुमने उन जेनेटिक वॉरियर्स द्वारा पहने गए पूरे शरीर के कवच को नहीं उतार दिया? धनुष ने दस्तावेज़ वापस सूटकेस में रखे और पूछा। कवच के चार सेटों के अलावा जो काफ़ी क्षतिग्रस्त हैं, मैंने अन्य तेईस सेटों को अपने इंटरस्पेशियल रिंग में संग्रहित किया, मो आओ ने कहा। इतना कहते ही उसका विचार हिल गया और एक पल में उसके हाथ में एक नया कवच प्रकट हो गया। कवच को बड़े करीने से मोड़ा गया था और एक पारदर्शी कंटेनर के अंदर सुरक्षित किया गया था। ज़ाहिर है, कवच सूट का यह सेट उन जेनेटिक वॉरियर्स द्वारा सुसज्जित नहीं किया गया था। पहनकर देखो, धनुष के भाव हिल गए और उन्होंने तुरंत आदेश दिया। तेज़ी से मो आओ ने पूरे शरीर का कवच पहन लिया और फिर यह कहने से पहले उसे हिलाने और महसूस करने की कोशिश की, कवच का यह सेट काफ़ी भारी है, बॉस। यह लगभग 40 किलोग्राम होना चाहिए। यदि एक सामान्य व्यक्ति इस सामान को पहनता है तो दूसरों से लड़ना तो दूर, उसकी चाल भी बहुत धीमी होगी। उन जेनेटिक वॉरियर्स की ताकत बढ़ गई थी, इसलिए इसे पहनना उनके लिए काफ़ी उपयुक्त था। लेकिन यह पूरे शरीर का कवच हमारे लिए, काश्तकारों के लिए बहुत कम मूल्य का है। तो आपका क्या सुझाव है? अगर मैं इसे बेच दूँ तो क्या कोई इस कवच को खरीदेगा? निजी सेनाओं को ऐसे उपकरणों की कोई आवश्यकता नहीं होगी, इसलिए इसे सेना को बेचना सबसे अच्छा है, मो आओ ने आश्वासन के साथ कहा। कम से कम फ़िलहाल तो धनुष खुद सेना से ज़्यादा जुड़ाव नहीं रखना चाहते थे। कुछ देर इस बारे में सोचने के बाद उसने अपना फ़ोन निकाला और युआन झेंगक्सुआन का नंबर डायल किया। नमस्कार, धनुष। जल्दी उठ जाओ, मोबाइल से युआन झेंगक्सुआन की आवाज़ निकली। अंकल युआन, मैंने आपके आराम में खलल नहीं डाला, है ना? धनुष मुस्कुराया। खैर, मेरे पास कुछ है जिसके लिए मैं आपकी मदद मांगना चाहता हूँ, इसलिए मैं आपको इस समय क्यों बुला रहा हूँ? क्या है वह युआन झेंगक्सुआन से पूछा। धनुष ने समझाया, मेरे पास एक पूर्ण शरीर कवच सूट है जो सैनिकों द्वारा सुसज्जित किया जा सकता है, साथ ही इसके अनुसंधान और विकास डेटा। आपका पहले सेना के साथ व्यवहार था, इसलिए मैं पूछना चाहता हूँ कि क्या आप इसे उन्हें बेचने में मेरी मदद कर सकते हैं। सैनिकों के लिए कवच सूट युआन झेंगक्सुआन ने चकित होकर कहा। जहाँ तक इसका संबंध है और जो मुझे पता है, सेना वर्तमान में इस प्रकार के पूर्ण शरीर कवच पर शोध कर रही है, लेकिन मैंने सुना है कि उन्होंने अभी तक बहुत प्रगति नहीं की है।
मैं तुमसे यह नहीं पूछूँगा कि तुम्हें यह कहाँ से मिला, बस मुझे बताओ तुम इसे कितने में बेचने जा रहे हो। धनुष ने कुछ देर सोचने के बाद कहा, यहाँ पूरे पैकेज में तैयार कवच सूट के दो सेट हैं, साथ ही संपूर्ण अनुसंधान और विकास डेटा। मैं इसे 500 मिलियन में बेचूँगा। यह काफी महँगी कीमत है, युवान झेंगक्सुआन को रोका। लेकिन फिर मैंने अभी तक इस कवच सूट को नहीं देखा है, इसलिए मैं इसके विशिष्ट मूल्य का मूल्यांकन नहीं कर सकता। क्या अब आप संयोग से शंघाई में हैं? मैं आज वहां जल्दी आऊंगा। जब हम मिलेंगे तो हम इस पर फिर से चर्चा करेंगे। ठीक है। अंकल युआन, आपको परेशान करने के लिए क्षमा करें। जैसे ही कॉल समाप्त हुई, धनुष ने मो आओ से आर्मर सूट लिया और उन्हें दस्तावेजों के साथ अपने इंटरस्पेशियल रिंग के अंदर संग्रहित किया और फिर कहा, जिंगमेन द्वीप में हमारे एवरलास्टिंग फेस्ट हॉल के रसद कर्मियों से संपर्क करें। उन्हें खेती के लिए ग्यारह औषधीय गोलियां भेजने के लिए कहें। आज रात तुमने जो काम किया है, उसके लिए यह तुम्हारा बोनस होगा। मो आवू की आंखें चमक उठीं और फिर जवाब देकर चले गए। धनुष ने जीन कण को वापस संग्रहित किया और फिर नहाने और अपने कपड़े बदलने से पहले कपड़े का एक साफ सेट लेने के लिए कपड़द्वार में गया। अभी भी सुबह होने में बहुत जल्दी थी, इसलिए उन्होंने दो घंटे खेती करने में बिताए। उसके बाद वह अपनी कार ले गया और उसे व्यक्तिगत रूप से टॉमसन विला की ओर ले गया। औषधीय आहार की एक मोटी सुगंध ने उनके नथुनों को अभिवादन किया जब वे उस निवास पर पहुंचे जहां जूयू रहता था। मैंने सोचा था कि तुम इतनी जल्दी नहीं आओगे। औषधीय आहार को उबालने में अभी भी एक घंटे से अधिक समय लगता है। जुलू ने अब पजामा नहीं पहना था, लेकिन उसने जो चमकीले रंग की पोशाक पहनी थी और उसकी खुद की उपस्थिति ने फिर भी विला की सुंदरता बढ़ा दी थी। धनुष ने अपना कोट उतार दिया, सिर हिलाया और कहा, फिर हम यहाँ थोड़ी देर रुकते हैं। मैंने अभी तक नाश्ता नहीं किया है। वैसे मुझे आपसे एक बात पूछनी थी। क्या आप उस सिक्स स्टार लाइट एरे की उत्पत्ति जानते हैं? जू यू ने कुछ देर विचार किया और धीरे से उत्तर दिया, मैंने कई अभिलेखों को पलटा है और पुष्टि की है कि यह six star light array Solomon द्वीप से उत्पन्न हुई है। हालांकि मुझे पता नहीं है कि इन प्राचीन शास्त्रों पर लिखे गए अभिलेख सत्य हैं या नहीं। हालांकि जब मैंने उनकी जांच की तो मुझे एक दिलचस्प जानकारी मिली। अफवाह यह है कि यह सिक्स स्टार लाइट एरे एक तरीका है जिसका उपयोग एक निश्चित राक्षसी भगवान द्वारा अपने अधीनस्थों को दबाने के लिए किया जाता है, जैसे कैदी नियंत्रण पिंजरे। एक कैदी पिंजरा। धनुष काफी देर तक विचारों में खोया रहा और अंत में उसने अपना सिर हिला दिया। उसने सोचा कि यह अफवाह उचित और अविश्वसनीय नहीं थी। सिक्स स्टार लाइट एरे में गहरा रहस्य था, जो पारंपरिक सरणियों से काफी अलग था। वह उस अफवाह पर विश्वास कर सकता था यदि यह कहा जाता कि यह अन्य साधना प्रणाली के कृषकों की रचना थी, लेकिन यह कहना कि यह एक राक्षसी भगवान द्वारा अपने अधीनस्थों को दबाने के लिए बनाया गया एक बाड़ा था, बल्कि हास्यास्पद और निरर्थक था। कोई फर्क नहीं पड़ता कि इस सिक्स स्टार लाइट एरे को किसने बनाया, उसकी ताकत बहुत भयानक है।
यहाँ तक कि Immortal World में सुप्रीमेसी स्टेज पर मुझे अतीत भी शायद उसका मैच नहीं होगा। कनास की लोंगक्वान खाड़ी की गुफा में सिक्स स्टार लाइट एरे स्थापित करने वाला व्यक्ति निश्चित रूप से बहुत ही दुर्जेय शक्ति वाला व्यक्ति था। धनुष को अचानक कनास लौटने की इच्छा हुई, लेकिन निकट भविष्य में उसे बहुत सी चीजों से निपटना था, इसलिए वह केवल अपने आवेग को दबा सकता था। इन मुद्दों से निपटने के बाद ही वह वहां जा सकेंगे। शायद वह कुछ अप्रत्याशित परिणाम दे सकता है और सिक्स स्टार लाइट एरे के सामने खड़े होकर ही रहस्यों को सुलझाने में सक्षम होगा। समय गुजरता गया। जैसे ही मेज पर औषधीय आहार परोसा गया, जुयू ने धनुष के साथ अपना नाश्ता समाप्त किया। बर्तन धोने के बाद उनके बाहर जाने से पहले वह अचानक बोली, धनुष, मैं कुछ दिनों बाद मियाओ क्षेत्र वापस जा रही हूँ। तुम वहां क्या करने वाले हो? धनुष से पूछा। सबसे पहले मुझे अपने माता पिता को बताना होगा कि मैं पहले से ही आपकी महिला हूं, इसलिए मैं अपना नाम वंशावली वृक्ष से मिटा दूंगी और अपने निवास रजिस्टर को आपके पास स्थानांतरित कर दूंगी। इसके अलावा मुझे कीमती जड़ी बूटियों की तलाश के लिए मियाओ क्षेत्र को भी खंगालना होगा। क्या? धनुष को उम्मीद नहीं थी कि जूयू वास्तव में अपने निवास रजिस्टर को उसके पास स्थानांतरित करने का ऐसा निर्णय लेगी। वह इसकी व्यवस्था कैसे करेगी? क्या उसके निवास रजिस्टर को उसके घर के रजिस्टर के रूप में सूचीबद्ध करना भी संभव था? उसके बारे में क्या यह बहुत परेशानी भरा नहीं है? थोड़ा झिझकते हुए धनुष से पूछा। जूयू ने अपना सिर हिलाया और कहा, यह पूर्वजों का आदेश है जिसे मुझे निभाना चाहिए, अन्यथा मेरे कबीले के लोग मेरी हंसी उड़ाएंगे, जो सोचेंगे कि मैं अपने आदमी द्वारा फेंका गया कचरा हूं। कृपया आश्वस्त रहें, मेरे निवास के रजिस्टर को अपने घर के रजिस्टर में ले जाने से आप पर कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा, क्योंकि मैंने अपने एक मित्र से इसमें मेरी मदद करने के लिए कहा। मैंने पहले ही स्टार सिटी में एक संपत्ति खरीद ली है और मेरे उस मित्र के पास वहां थोड़ी शक्ति है, इसलिए मेरे निवास के रजिस्टर को स्थानांतरित करना आसान होगा। धनुष एक झटके में समझ गया और फिर बोला, मैं किसी को आपके निवास रजिस्टर को स्थानांतरित करने में मदद करने के लिए भेजूंगा। अपने दोस्त को परेशान करने की कोई जरूरत नहीं है। जहां तक मियाओ क्षेत्र में औषधीय जड़ी बूटियों की खोज की बात है, क्या वहां बहुत सारी जड़ी बूटियां हैं? मियाओ क्षेत्र की भूमि औषधीय सामग्री से समृद्ध है, जू ने सिर हिलाया, जिनमें से कुछ लोगों द्वारा शायद ही कभी दौरा किया जाता है। वे भौगोलिक रूप से बहुत खतरनाक क्षेत्रों में स्थित हैं, लेकिन फिर भी कई कीमती जड़ी बूटियां उगाते हैं। अतीत में मियाओ लोग जड़ी बूटियों को चुनने के लिए कुछ अपेक्षाकृत सुरक्षित स्थानों की यात्रा करने के लिए हर साल एक फार्मासिस्ट सभा आयोजित करते थे। धनुष ने एक पल के लिए सोचा और कहा, जाने से पहले मुझे फोन करना। मैं तुम्हें ले जाने के लिए दो स्वामी भेजूंगा। जूयू ने सिर हिलाया, लेकिन फिर अपना सिर हिलाया और कहा, जाने से पहले मुझे आपको बताना होगा, क्योंकि मैं एक संपूर्ण शरीर के साथ वापस नहीं जा सकती। जहां तक मेरी रक्षा के लिए अपने आदमियों को नियुक्त करने की बात है, यह आवश्यक नहीं है।
यह एक तरह से असुविधाजनक है। धनुष उसके जवाब से भ्रमित हो गया और उसने पूछा, इसमें क्या है? तुम एक संपूर्ण शरीर के साथ वापस नहीं जा सकते। जूयू के कान लाल हो गए और उसके चेहरे पर एक लाली चढ़ गई। उसने धनुष के साथ विनिमय करने की हिम्मत नहीं की। थोड़ी देर झिझकने के बाद फिर वह धीमी आवाज में बोली, अर्थात अपना कौमार्य खोना। धनुष तुरंत समझ गया और उसके चेहरे पर अजीब सी झुनझुनी भी दिखाई दी। एक सूखी खांसी बाहर निकालने के बाद उसने अपना हाथ हिलाया और कहा, मुझे पता है कि तुम क्या कर रहे हो, लेकिन निश्चिंत रहें, जिन लोगों को मैं आपकी रक्षा के लिए भेजूंगा वे सभी महिलाएं हैं और किसान भी हैं। यदि आपको मियाओ क्षेत्र में औषधीय जड़ी बूटियों की तलाश करनी है तो आप अनिवार्य रूप से कुछ खतरनाक स्थानों पर जाएंगे, इसलिए यह आपके लिए सुरक्षित रहेगा। तो ठीक है, जूयू ने धीरे से सिर हिलाया और दरवाजे से सफेद मिंक ओवरकोट हटा दिया, कैबिनेट से धूप का चश्मा उठाया और फिर उन सभी को पहनने के बाद पूछा, क्या आपको इसकी आवश्यकता है? धनुष को धूप का चश्मा पहनने की आदत नहीं थी, इसलिए उसने सिर हिलाया और दरवाजा खोल दिया। शंघाई में औषधीय जड़ी बूटियों का बाजार डोंगपू जिले के शियाफेई रोड में स्थित था। धनुष पहले भी यहाँ आ चुके थे और इस जगह से काफी परिचित थे। अपनी कार पार्क करने के लिए एक अच्छी जगह खोजने के बाद उन्होंने और जूयू ने औषधीय जड़ी बूटियों के बाजार में प्रवेश किया। इस बार छुट्टी नहीं थी, इसलिए औषधीय जड़ी बूटियों के बाजार में बहुत अधिक ट्रैफिक और आगंतुक नहीं थे। स्टॉल मालिकों और उनके परिचारकों के अलावा केवल कुछ बुजुर्ग या वे लोग थे जिनके पास पहले से लक्षित औषधीय जड़ी बूटियां थीं। बॉस, वह फल कहाँ है? जैसे ही धनुष और जूयू एक निश्चित दुकान के सामने आए, जूयू ने जल्दी से चारों ओर नजर डाली और भौहों को सिकोड़कर पूछा। शो का मालिक अभी भी जवान था, प्रतीत होता है कि वह तीसवां दशक में था। उसने नीचे जैकेट, जीन्स और सिर पर टोपी पहन रखी थी। जूयू को एक असाधारण कदकाठी वाले युवक के साथ देखकर वह थोड़ा पछताया, लेकिन फिर भी जवाब दिया, यह पहले ही बिक चुका है। क्या हम कल सहमत नहीं हैं? जूयू का चेहरा थोड़ा भद्दा हो गया। मैं इसे खरीदने के लिए पैसे लाया और तुमने मुझे बताया कि मेरे पास एक दिन था। दुकान के मालिक ने पूछा, क्या आप वास्तव में उस होरफ्रॉस्ट फल को खरीदने के लिए चार मिलियन खर्च करना चाहते हैं? बेशक मुझे यह चाहिए, जूयू ने बिना किसी हिचकिचाहट के उत्तर दिया। अगर मैं इसे खरीदना नहीं चाहता तो मैं आज यहाँ क्यों लौटूंगा? दुकान के मालिक ने पछताते हुए और कड़वाहट से कहा, कल जब मैंने आपसे जमा करने के लिए कहा था तो आप केवल मुझे दो सौ हजार देने को तैयार थे, इसलिए मुझे लगा कि आप मुझे चिढ़ा रहे हैं। मैंने भी सोचा था कि कल का तुम्हारा वादा झूठा वादा था, इसलिए तो मैंने वह होरफ्रॉस्ट फल बेच दिया। धिक्कार है, मैं वास्तव में उदास हूं। मुझे थोड़ा और फायदा होता। आठ सौ हजार युआन। मैं वास्तव में कल केवल दो सौ हजार युआन नकद लाया था। तुम तुमने सच में उस फल को बत्तीस लाख में बेच दिया।
जूलू से पूछा। हाँ, दुकान के मालिक ने कहा। मुझे पता है कि होरफ्रॉस्ट फल की कीमत लगभग चार से पाँच मिलियन युआन होनी चाहिए, लेकिन मेरा होरफ्रॉस्ट फल बहुत लंबे समय से शेल्फ पर है और मुझे लगता है कि इसकी प्रभावकारिता बहुत कम होनी चाहिए थी। तो इसलिए कि ओल्ड ग्राम्स हुओ इसके लिए तीन दशमलव दो मिलियन देने को तैयार था, इसलिए कारण मैंने उसे उसे बेच दिया। ये ओल्ड ग्राम्स हुओ कौन है? जल्दी से जुयू से पूछा। दुकान के मालिक ने दूर के कोने की ओर इशारा करते हुए कहा, वह उस कोने में सबसे अच्छी दुकान का मालिक है। उनका औषधीय जड़ी बूटियों का कारोबार भी है। साल भर इस धंधे में लगे लगभग सभी लोग उसे जानते हैं। बस वहां जाओ और तुम उसे पाओगे। ठीक है, जूयू ने जवाब दिया और फिर दुकान से बाहर निकलते हुए धनुष का हाथ पकड़ लिया। उसे इस दुकान के मालिक के बारे में बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगा। ऐसी अदूरदर्शी व्यक्ति जो न केवल अपने वादे में विफल रही बल्कि इस तरह के खजाने को सस्ते में बेच दिया, वह वास्तव में उस प्रकार की व्यक्ति थी जिससे वह वास्तव में घृणा करती थी। धनुष ने खुद कभी सिंगुलर रेचेरचे फ्रूट के बारे में नहीं सुना था और न ही उन्हें पता था कि इसके बारे में क्या अच्छा है। हालांकि ज्यू ने इस फल के उपचारात्मक प्रभावों के बारे में बताया, लेकिन उन्होंने इसे केवल एक अपेक्षाकृत कीमती आध्यात्मिक फल के रूप में देखा। चिंता मत करो, आपके पास अभी भी इसे वापस खरीदने का मौका है क्योंकि आप जानते हैं कि इसे किसने खरीदा था। सबसे खराब स्थिति में आपको इसे बहुत अधिक कीमत पर खरीदना होगा। धनुष ने उसे सांत्वना दी। मुझे यह सिंगल रिचर्चे फल खरीदना है, भले ही केवल एक ही मौका हो, जूयू ने दृढ़ता से कहा। मैं इसे खरीदने के बाद आपको सबसे भव्य औषधीय आहार बना दूंगा। औषधीय आहार? धनुष का मुंह फड़कने से न रोक सका। एक कीमती स्पिरिट फल खरीदने के लिए लाखों खर्च करना मेरे लिए सिर्फ एक औषधीय आहार बनाने के लिए निकला। जूयू, वह वास्तव में कागज के पैसे को पैसे के रूप में नहीं देखती है। हालांकि इस तरह के एक असामान्य रूप से देखे गए मौके को देखकर धनुष ने उससे बहस करने से मना कर दिया। आखिरकार उसने इसे अपने लिए खरीदने के लिए बहुत पैसा खर्च किया। खजाना संग्रह स्टोर। यह दुकान के बेहद साधारण दरवाजे पर लटका हुआ मोज़ेक साइनबोर्ड था। पूरे औषधीय जड़ी बूटियों के स्टोर का फ्रंट बहुत बड़ा था, लेकिन अंदर से विशेष रूप से खाली महसूस हुआ। एक युवा क्लर्क और एक पुरुष और एक महिला के अलावा जो अपने मोबाइल से खेल रहे थे, वहां कोई और नहीं था। जैसे ही युवक ने धनुष और जू यू को देखा, उसकी नजर जू यू की ओर बढ़ने से पहले केवल एक पल के लिए धनुष पर टिकी, एक पल के लिए भी अपनी आंखें हटाने में असमर्थ। जब से उसने घूंघट पहनना बंद किया, तब से जू यू पुरुषों को अजीब तरह से अभिनय करते देखने की आदी हो गई थी। उसने उसे नजरअंदाज कर दिया और ठंडी और स्पष्ट आवाज में पूछा, हम बॉस हुओ की तलाश कर रहे हैं। ऐसा लग रहा था कि युवक किसी सपने से जागा है। उसका नाजुक चेहरा तुरंत खिल उठा। उसने सुंदर महिलाओं को देखा था, लेकिन जूयू जैसा सुंदर कोई नहीं देखा था। आखिरकार वह बहुत छोटा था और अभी तक उसके पास पर्याप्त आत्मसंयम नहीं था। उसने सोचा कि एक पल पहले उसका घूरना काफी अशिष्ट था और हकलाते हुए एक अजीब अभिव्यक्ति के साथ कहा, ग्राम्स हो माई बॉस, वह वह ऊपर मेहमानों को रिसीव कर रहा है। जूयू ने धीरे से सिर हिलाया और कहा, क्या आप हमें ऊपर ले जा सकते हैं?
आपके बॉस के साथ हमारा एक व्यापारिक समझौता है। ए ठीक है। ठीक है। तुम कृपया मेरे पीछे आओ। अपनी परेशानी और शर्मिंदगी को छुपाने के लिए युवक ने हकलाते हुए जवाब दिया और फिर मुड़कर सीढ़ियों पर थोड़ा दौड़ा। जब उसने दूसरी सीढ़ी पर कदम रखा तो उसने अचानक महसूस किया कि उसकी गति थोड़ी तेज थी और मेहमान ऐसा नहीं कर पा रहे थे। फिर वह कई सेकंड के लिए अचानक रुक गया। चुपके से किनारे की ओर देखने के बाद ही वह धीमी गति से ऊपर की ओर बढ़ता रहा। धनुष केवल मुस्कुराया। वह अच्छी तरह जानता था कि युवा क्लर्क कैसा महसूस करता है। यदि उसने अमर संसार में दस हज़ार वर्षों के जीवन और साधना का अनुभव नहीं किया तो उसके इस युवा क्लर्क की तरह कार्य करने की अत्यधिक संभावना होगी। दूसरी मंजिल पर वो सिमिंग का कार्यालय दुकान के सबसे अंदर स्थित था। कार्यालय आमतौर पर महत्वपूर्ण मेहमानों को प्राप्त करने के लिए उपयोग किया जाता था और कभी भी किसी सामान्य व्यक्ति को स्वीकार नहीं किया जाता था। यह असाधारण रूप से और सुरुचिपूर्ण ढंग से साफ़ और भव्य लकड़ी के फर्नीचर से सजाया गया था। मालिक हुओ सिमिंग अब एक महोगनी चाय की मेज के सामने बैठा था, अपनी सफ़ेद दाढ़ी को सहला रहा था और लगातार विपरीत कुर्सियों पर बैठे। मेहमानों को मेज पर औषधीय सामग्री का मूल्यांकन करते हुए स्कैन कर रहा था। दो मेहमान, यह होरफ्रॉस्ट फल निश्चित रूप से एक अच्छी चीज़ है। मैं कई वर्षों से इस औषधीय जड़ी बूटी के बाज़ार में हूँ, लेकिन मुझे केवल दो बार ही यह फल प्राप्त हुआ है। और यह मेरा दूसरी बार है। इसके अलावा मैंने आपको जो 6.5 मिलियन युआन उद्धृत किया है, वह निश्चित रूप से उचित मूल्य है। दो मेहमान एक चीनी अंगरखा में एक उत्साही बूढ़ा आदमी और एक उम्रदराज महिला थी जो अभी भी आकर्षक दिखती थी और भूमिगत लड़ाई प्रतियोगिता में भाग लेने वाले किसी व्यक्ति को निश्चित रूप से पता चल जाएगा। वह अंडरग्राउंड फाइटिंग मैच फाइनल की मेजबान थी। ब्लैक विडो। चीनी अंगरखा पहने बूढ़े व्यक्ति ने अपने हाथ में आध्यात्मिक फल देखा, लेकिन वह वास्तव में भीतर से तिरस्कारपूर्ण था। वो सिमिन ने गलती से इस सिंगुलर रेचर्चे फ्रूट को होरफ्रॉस्ट फ्रूट के रूप में ले लिया था, लेकिन वह बहुत स्पष्ट था कि यह पहला वाला था। हालाँकि वह इस बार शंघाई के औषधीय जड़ी बूटियों के बाज़ार में आने का कारण मिलेनियम वाइल्ड जिनसेंग को ढूंढना था और अप्रत्याशित रूप से यह कीमती फल पाया गया। सबसे महत्वपूर्ण बात, ऐसा लग रहा था कि वह एक बड़ा सौदा कर सकता है और हुओ सिमिन को इसका सही मूल्य बताने का मन नहीं कर रहा था। दस्तक दस्तक। ऑफ़िस का दरवाज़ा खटखटाया गया। युवा क्लर्क ने फिर सावधानी से दरवाजे को एक चीरा लगाकर खोला और उसमें से चारों ओर देखा। जैसे ही उसकी नज़र हुओ सिमिंग पर पड़ी, उसने तुरंत दरवाज़ा खोला और कहा, बॉस, यहाँ दो सम्मानित अतिथि आपसे मिलने आए हैं। उन्होंने कहा कि वे आपके साथ एक सौदा करना चाहते हैं। वो सिमिंग को उम्मीद नहीं थी कि उसका सेल्स क्लर्क वास्तव में आ गया, जबकि वह जानता था कि नियम क्या हैं। लेकिन उनकी रिपोर्ट सुनने के बाद उन्होंने अपने गुस्से को अंदर से दबा लिया और एक संदिग्ध अभिव्यक्ति के साथ कहा, आदरणीय अतिथि जो मेरे साथ एक व्यापार सौदा करना चाहते हैं। कौन है वे? धनुष और जूयू फिर दरवाजे पर दिखाई दिए। जैसे ही उन्होंने कमरे में प्रवेश किया, जूयू की नज़र तुरंत चीनी अंगरखा में बूढ़े व्यक्ति द्वारा रखे गए सिंगुलर रिचेरचे फल पर पड़ी। उसकी आँखों में एक रोशनी चमक उठी जैसे उसने कहा, क्या आप बॉस हुए हैं?
मेरा नाम जू है और मैं वह फल आपसे खरीदना चाहता हूँ। वो सिमिंग ने सुस्ती से देखा और उसके सिर के अंदर प्रश्न टैग की एक श्रृंखला आ गई। उसे कल संयोग से यह होरफ्रॉस्ट फल मिला। उसने यह नहीं सोचा था कि उसे इस फल में रुचि रखने वाले ग्राहकों की दो लहरें मिलेंगी। लेकिन फिर भी यह एक महान अवसर था। वह मदद नहीं कर सका, लेकिन अंदर ही अंदर थोड़ा उत्साहित महसूस कर रहा था। शुरुआत करने के लिए बाजार में प्रतिस्पर्धा होनी चाहिए। यदि ये दोनों वास्तव में इस होरफ्रॉस्ट फल को प्राप्त करना चाहते हैं तो वे निश्चित रूप से कीमत की पेशकश करने में प्रतिस्पर्धा करेंगे और अंतिम विजेता जो इससे लाभान्वित होगा वह स्वयं होगा। चीनी अंगरखे में बूढ़े आदमी ने धनुष और जूयू को देखने के लिए अपना सिर घुमाया और फिर हुओ सिमिंग के सवाल का जवाब देने से पहले कहा, युवती, मैंने पहले ही इस होरफ्रॉस्ट फल को बुक कर लिया है, इसलिए आपका आना दुर्भाग्यपूर्ण है। जरूरत हो तो कहीं और देख लो। वो सिमिंग का चेहरा थोड़ा बदल गया और उसने जल्दी से हस्तक्षेप किया, श्री सीतू, आपने कहा था कि आप इसे अभी खरीदना नहीं चाहते थे, इसलिए उनके पास अभी भी इस होरफ्रॉस्ट फल को खरीदने का अधिकार है। आप देखिए, उन्होंने पहले ही अपना इरादा बता दिया है, इसलिए। चीनी अंगरखा में बूढ़ा आदमी थोड़ा भौचक्का रह गया और उसकी आंखों में एक ठंडी रोशनी चमक उठी। बूढ़ा और अनुभवी वह कैसे नहीं बता सकता था कि वो सिमिंग चाहता था कि वह इन दो युवा लोगों के साथ प्रतिस्पर्धा करे जो अभी आए थे। हालांकि उसे हुओ सिमिंग का रवैया और तरीका पसंद नहीं आया, उसे यह स्वीकार करना पड़ा कि उसने कहा था कि वह इसे नहीं खरीदेगा। यह कहते हुए उन्हें कुछ अफसोस हुआ, लेकिन अब इस बारे में सोचने का समय नहीं था। छह दशमलव पाँच मिलियन युआन की तो बात ही छोड़िए, वह पैंसठ मिलियन का भी भुगतान करेगा। लेकिन फिर वह बहुत अधिक खर्च नहीं करना चाहता था और अपनी उदारता के कारण धोखा भी नहीं खाना चाहता था। वह धीरे से उठा और धनुष और जूयू को सीधे देखते हुए बोला, तुम दोनों को तुम्हें यह भी ध्यान रखना चाहिए कि जो सबसे पहले आएगा वही सबसे पहले सेवा प्राप्त करेगा, चाहे तुम कोई भी व्यवसाय करते हो। मेरे पास यह होरफ्रॉस्ट फल पहले से ही मेरे हाथ में है, इसलिए मुझे आशा है कि आप इसे वैसे ही रहने देंगे। काली विधवा नहीं जानती थी कि धनुष कौन है। आखिरकार उस समय भूमिगत लड़ाई प्रतियोगिता में बहुत सारे दर्शक थे और उसके पास सभी को याद करने का समय नहीं था। जैसे ही चीनी अंगरखा में बूढ़ा उठा, उसने भी जल्दी से उसका अनुसरण किया और बोली, दो मेहमान, मैं आपको बीजिंग के सीटू परिवार के वरिष्ठ सीटू होंग से मिलवाती हूँ। यहाँ तक कि सीटू परिवार के पितामह को भी उन्हें दूसरे अंकल के रूप में संबोधित करना चाहिए। जूयू ने अपनी भौहें सिकोड़ लीं। वह बता सकती थी कि इस एस्ट्रिस्क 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 महिला ने सीटू होंग का परिचय कराया और उन पर दबाव बनाने के लिए सीटू परिवार का इस्तेमाल किया। यह सुनकर बगल में खड़े धनुष के मन में भी ऐसा ही विचार आया। सीटू होंग, आप इसे प्राप्त करने के लिए दृढ़ हैं, है ना? धनुष ने धीरे से पूछा। यह सही है, मुझे यह होरफ्रॉस्ट फल चाहिए। सीटू होंग ने सिर हिलाया। बॉस हुओ और मैं पहले ही कीमत पर सहमत हो चुके हैं।
यदि ऐसा है तो मेरे लिए कम औषधीय आहार, धनुष ने सिर हिलाया। इसके अलावा सीटू परिवार के साथ मेरी थोड़ी दोस्ती है, इसलिए मैं इस बार आपके चेहरे का खंडन नहीं कर सकता। अनुमान काली विधवा का चेहरा बदल गया और गुस्से से डांट पड़ी। सीटू होंग के चेहरे पर थोड़ा गुस्सा देखा जा सकता था, जबकि वह थोड़ा स्तब्ध भी दिखे। उन्होंने कभी नहीं सोचा था कि धनुष सिर्फ़ औषधीय आहार के लिए इस असली सिंगुलर रेचर्चे फल को खरीदना चाहते हैं। यह ध्यान दिया जाना चाहिए कि भले ही उन्होंने इस फल की पहचान सिंगुलर रेचेरचे फल के रूप में न की हो और फिर भी इसे होरफ्रॉस्ट फल के रूप में खरीदा हो, फिर भी इसकी कीमत उन्हें लगभग पाँच से छह मिलियन युआन होगी। वो सिमिंग अंदर से थोड़ा पछता रही थी। उसने सोचा कि ये दो युवा और सीटू होम कीमत पर प्रतिस्पर्धा करेंगे और वह इससे लाभान्वित होने वाले अंतिम व्यक्ति होंगे। उन्हें उम्मीद नहीं थी कि युवक ने वास्तव में इसे सीधे छोड़ दिया है। उसने अपना हाथ हिलाया और कहा, चूँकि आप इसे खरीदना नहीं चाहते हैं तो कृपया नीचे जाएँ और वहाँ मेरा इंतज़ार करें। मैं इन दो मेहमानों का मनोरंजन करने के बाद आप दोनों का मनोरंजन करूँगा। जूयू कुछ अनिच्छुक थी। वो सिमिंग को उन्हें छोड़ने के लिए कहते हुए सुनकर उसने हिचकिचाहट के साथ कहा, धनुष, मैं वास्तव में चाहती हूँ। नहीं, यह ठीक है कि एक औषधीय आहार गायब है, धनुष ने उसे रोका। इसके अलावा, इस पर सीटू परिवार के इस बुज़ुर्ग के साथ बहस करना इसके लायक नहीं है। उसके कहने का कारण यह था कि वह वर्तमान में टूटा हुआ था। जूयू को दिए गए 10 मिलियन युआन को छोड़कर उसके बैंक कार्ड में केवल 2 मिलियन युआन से थोड़ा अधिक बचा था। अगर उसे कीमत पर सीटू होम के खिलाफ प्रतिस्पर्धा करनी पड़ी तो उसे अपनी प्रतिष्ठा गंवानी पड़ेगी। चलो बस जाओ, धनुष ने जूयू का कंधा पकड़ लिया और मुड़ गया। कृपया प्रतीक्षा करें। जैसे ही उन्होंने आगे बढ़कर कॉल किया, सीटू होम के भाव थोड़े बदले हुए थे। हम पहले ही इसे दे चुके हैं। अब तुम्हें क्या चाहिए? धनुष ने मुड़कर गुस्से से पूछा। जब सीटू होंग ने जवाब दिया तो एक प्रोबिंग टोन थी, इस युवती ने आपको धनुष कहा है है ना? क्या ऐसा हो सकता है कि आप Star City Chinese Medical Hospital, Dhanush के युवा दिव्य डॉक्टर हैं? थोड़ा मैंने सोचा था कि मैं इतना प्रसिद्ध हूँ, धनुष ने हल्के से कहा। यह सोचने के लिए कि सीटू परिवार के दूसरे चाचा मेरा नाम जानते हैं, बल्कि अप्रत्याशित है। इस बार सीटू होंग का रंग पूरी तरह बदल गया था। उसकी आँखों में एक जटिल अभिव्यक्ति थी, जैसा कि उसने फिर कहा, यह वास्तव में तुम हो, ग्रैंड मास्टर टैंग। मैं अभी आपकी पहचान नहीं जानने के लिए वास्तव में अज्ञानी था। कृपया मुझे क्षमा करें यदि मैंने आपको नाराज़ किया है। मैं वास्तव में इस होरफ्रॉस्ट फल को खरीदना चाहता हूँ, लेकिन मैं माफ़ी के प्रतीक के रूप में इसे आपको उपहार में देने को तैयार हूँ। सीटू होम के शब्दों ने धनुष को चौंका दिया। लेकिन फिर उन्होंने महसूस किया कि यह आदमी शायद एक किसान के रूप में अपनी पहचान जानता है। आखिरकार इस बात की परवाह किए बिना कि वह वही था जिसने सीटू परिवार के लिए आवश्यक तावीज बेचे थे या इस तथ्य की परवाह किए बिना कि उसने जिन सांची, जिन सिजी और दाववादी कियानकुन को मार डाला था, साथ ही उस व्यक्ति को आठ के उन्मूलन के लिए जिम्मेदार ठहराया जाना था। स्ट्रेंज डोर्स के परिवारों और बलों, वह क्या और कौन था, इसकी जाँच शायद स्ट्रेंज डोर्स के तहत कुलों द्वारा की गई थी। वह मुझसे डरता है।
धनुष ने सीटू होम को एक गहरी नज़र से देखा और उसकी आँखों से डर का एक विस्फोट देखा, जिससे वह तुरंत अंदर ही अंदर मुस्कुराने लगा। बगल में जूलू अचंभित और आश्चर्यचकित रह गया, जबकि हुओ सिमिंग और भी अधिक हक्का बक्का रह गया। कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि उसने क्या सोचा, उसे यह अविश्वसनीय लगा। वह यह नहीं सोच पा रहा था कि एक बुज़ुर्ग इतनी कीमती फल खरीदने के लिए अपनी जेब खाली करने के लिए इतनी दूर क्यों जाएगा और फिर इसे व्यर्थ में दूसरों को उपहार में दे देगा। सबसे हास्यास्पद बात यह थी कि उन्हें डर लग रहा था कि दूसरी पार्टी इसे प्राप्त नहीं करेगी और यहाँ तक कि माफ़ी मांगने वाले तरीके से भी बोली। ब्लैक विडो के रूप में वह जीभ से बंधी हुई थी और उसके चेहरे पर अविश्वास के भाव थे। उसे अपने कानों पर विश्वास ही नहीं हो रहा था, क्योंकि यह व्यक्ति सबसे सम्मानित पूर्वज था, जो सीटू परिवार का एक उच्च कोटि का सदस्य था। उसके लिए वह एक अलग और उदात्त व्यक्ति था, और फिर भी उसने धनुष से इतने विनम्र और विनम्र तरीके से बात की। उसके लिए सबसे अस्वीकार्य तथ्य यह था कि सीटू परिवार का यह पुराना पूर्वज सामने वाले इस युवक से डरता था और उसकी चापलूसी करने की कोशिश भी करता था। यहाँ क्या हो रहा है? क्या यह संभव है कि चीन में कोई ऐसी शख्सियत हो जो सीटू परिवार की हैसियत और उनके पुराने पूर्वजों की क्षमता के बावजूद ऐसा चरित्र बना सके जिससे वह डर जाए? इस डर से कि सीटू होंग अपने बूढ़े हो रहे दिमाग की वजह से परेशान है, ब्लैक विडो ने होश में आने के तुरंत बाद याद दिलाया, एल्डर सीटू, सीनियर, क्या आप गलत नहीं हैं? वह, मैं भ्रमित नहीं हूँ और न ही उसे पहचानने में मेरी गलती है, सीटू होंग ने स्पष्ट रूप से कहा। कुछ समय पहले ग्रैंडमास्टर टैंग के साथ मेरा व्यवहार खराब था, एक बड़ी गलती जो मुझे खुद ही सुधारनी होगी। इसलिए मुझे इस फल से ग्रैंडमास्टर टैंग की भरपाई करनी चाहिए। यह कहते हुए वह धनुष के सामने आगे बढ़ा और दोनों हाथों से सिंगुलर रेचेरचे फ्रूट सौंपते हुए कहा, ग्रैंडमास्टर टैंग, कृपया मेरे अज्ञानता के स्तर तक न गिरें और मुझे क्षमा करें। मैं ईमानदारी से अपनी गलती स्वीकार करता हूँ और इसे सुधारने के लिए तैयार हूँ। कृपया इस फल को मेरी क्षमा के प्रतीक के रूप में स्वीकार करें और मुझे अपनी गलती को सुधारने का अवसर दें। सीटू होंग को देखकर धनुष असमंजस में था कि उसे रोना है या हंसना है। वह इसे मना नहीं कर सका क्योंकि बूढ़ा पहले ही ऐसा कह चुका था। उन्होंने सिंगुलर रेचेरचे फल प्राप्त किया और फिर मुस्कुराते हुए कहा, you are Situ Hong है ना? सीटू परिवार के लोग वास्तव में अच्छे लोग हैं। वे मुझे हर बार संतुष्ट कर सकते हैं। ठीक है, मैं इस विलक्षण रेचेरचे फल को स्वीकार करता हूँ। सीटू होंग थोड़ा खुश दिखे और ईमानदारी से कहा, खुशी और सम्मान मेरा है। खैर, अब दोपहर हो जानी चाहिए। क्या मैं पूछ सकता हूँ कि क्या मुझे आपको दोपहर के भोजन पर आमंत्रित करने का सम्मान मिल सकता है, ग्रैंडमास्टर टैंग? धनुष ने सिर हिलाने से पहले कुछ देर सोचा और कहा, मैं नहीं कर सकता। मुझे कुछ ऐसा करने की आवश्यकता है, इसलिए मैं केवल आपके दोपहर के भोजन के निमंत्रण को पास कर सकता हूँ। हालाँकि मैं आपको इस विलक्षण रेचेरचे फ्रूट के खाते में एक बड़ा उपहार भेजूँगा। बेहतर होगा कि आप आधे महीने बाद ली जुरेन को देखने के लिए हांगकांग जाएँ।
मुझे यकीन है कि तब आपकी फ़सल अच्छी होगी। ली जुरेन। सीटू होंग एक पल के लिए सुत दिखे। वह ली जुरेन को भी जानता था और उसके साथ थोड़ी दोस्ती भी करता था। हालाँकि वह नहीं जानता था कि धनुष उसे किस तरह का बड़ा उपहार देगा, फिर भी उसने सम्मानपूर्वक उत्तर दिया, मैं उस समय तक व्यक्तिगत रूप से ली जुरेन से मिलने आऊँगा। धनुष ने जवाब में सिर हिलाया और फिर जुयू के साथ विदा लेने से पहले अपनी विदाई ली। औषधीय जड़ी बूटियों के बाज़ार में आने का उनका उद्देश्य इस विलक्षण रेचेरचे फल के साथ शुरू करना था। अब जब वे मिल गए थे तो वह यहाँ और अधिक नहीं रहना चाहता था। कार्यालय के अंदर सीटू होंग जाने की जल्दी में नहीं थे। उसके बूढ़े चेहरे पर राहत के भाव थे, जैसे उसके कंधों से कोई भारी बोझ उतर गया हो। यहाँ तक कि उसके चेहरे की झुर्रियाँ भी फैल गईं और जब वह सोफे पर वापस बैठा तो उसके चेहरे पर मुस्कान आ गई। एल्डर सीटू, मुझे समझ नहीं आया, ब्लैक विडो ने सीट लेने के बाद दांतों को भींचते हुए कहा। वो सिमिंग इसी तरह चकित और प्रतिध्वनित हुई, मुझे भी समझ नहीं आ रहा है। मुझे पता है कि धनुष युवा दिव्य चिकित्सक हैं, जो हाल ही में चीनी चिकित्सा जगत में दिखाई दिए हैं और मैं भी उनके प्रति थोड़ी प्रशंसा करता हूँ। इसके बावजूद आपकी हैसियत और पहचान को देखते हुए मैं अभी भी यह नहीं सोच सकता कि आपने ऐसा क्यों किया। इतना सतर्क, इतना सम्मान या इतनी चापलूसी? सीटू होम ने उस पर नज़र डाली। जब वह बोला तो उसके बूढ़े चेहरे की मुस्कान नहीं बदली। अगर वह वास्तव में सिर्फ़ एक साधारण व्यक्ति होता तो वह मेरे लिए इस तरह का व्यवहार करने के योग्य नहीं होता। लेकिन वास्तव में वह वास्तव में कौन है? युवा दिव्य चिकित्सक? हाँ हाँ हाँ। कितना सम्माननीय और किस हद तक उसकी असली पहचान है, इसकी आप कभी कल्पना भी नहीं कर सकते। ठीक है, यह सब भूल जाओ। यह कुछ ऐसा है जिसके बारे में आप बेहतर नहीं जानते होंगे। संक्षेप में बस याद रखें कि आपको भविष्य में कभी भी उसका अपमान नहीं करना चाहिए। सबसे अच्छा अगर आप उसे एक छोटे पूर्वज के रूप में देख सकते हैं। हम वो सिमिंग ने अंदर ही अंदर तिरस्कार किया, लेकिन सतह पर सीटू हो का खंडन नहीं किया। वह सिर्फ़ एक औषधीय जड़ी बूटियों का व्यापारी था और पहले से ही एक बूढ़ा आदमी था, लेकिन उसके लिए सीटू होम की तरह त्वचाहीन और बेदाग होने की संभावना नहीं थी। इसके अलावा, क्या सीटू परिवार प्रसिद्ध था? वह विभिन्न प्रांतों के बहुत से प्रमुख परिवारों को जानता था, लेकिन उसने कभी भी सीटू उपनाम वाले किसी उल्लेखनीय परिवार के बारे में नहीं सुना था। ब्लैक विडो ने ध्यान दिया और फिर भी सीटू होम की चेतावनी को बहुत महत्व दिया। उसने दृढ़ता से सिर हिलाया और कुछ जटिल अभिव्यक्ति के साथ दरवाजे की ओर देखा। वह सीटू परिवार में सीटू होम की स्थिति जानती थी। वह आदमी अपने आकस्मिक शब्दों के जवाब में सीटू परिवार के लोगों को भी अपनी ओर देखकर मुस्कुरा सकता था। स्ट्रेंज डोर्स में उनकी अत्यधिक सम्मानित और सम्मानजनक स्थिति के बावजूद उन्हें अभी भी उनके सामने सम्मानजनक होना था। लेकिन फिर, वास्तव में यह धनुष कौन सा पवित्र प्राणी था? औषधीय जड़ी बूटियों के बाज़ार में। धनुष ने सीधे जाने की योजना बनाई, लेकिन फिर जू ने कहा कि उसे औषधीय आहार की खुराक के लिए कुछ अतिरिक्त औषधीय जड़ी बूटियाँ खरीदनी होंगी, इसलिए उसे खरीदने के लिए उसे प्रत्येक दुकान और स्टॉल पर उसकी तलाश करनी होगी। केवल आधे घंटे में उन्होंने जू यू को पूरक औषधीय जड़ी बूटियाँ खरीदते और दो सौ सत्तर हज़ार युआन से अधिक खर्च करते देखा। क्या खर्च है?
धनुष सहन नहीं कर सका, लेकिन चुपके से सिर हिला दिया। आखिरकार जब खरीदी गई आखिरी औषधीय जड़ी बूटी जू यू को लपेटा गया तो उसने थोड़ा खेद व्यक्त करते हुए कहा, मैंने इस औषधीय आहार को बनाने के लिए आवश्यक सभी औषधीय जड़ी बूटियाँ खरीद ली हैं। लेकिन यह अफसोस की बात है कि यह स्थान म्याओ क्षेत्र में नहीं है, अन्यथा मुझे कृत्रिम रूप से उगाए जाने वाले सामान्य जिनसेंग के बजाय सबसे महत्वपूर्ण पूरक जड़ी बूटी जिनसेंग प्राप्त होती। मुझे बताओ, जवान औरत, क्या तुम एक जंगली जिनसेंग की कीमत जानते हो? धनुष ने जबरदस्ती मुस्कान बिखेरी। उदाहरण के लिए मिलेनियम वाइल्ड जिनसेंग को लें, बिना नौ अंक तैयार किए आप इसे नहीं खरीद पाएँगे। आपने मुझे पहले बताया था कि सिंगुलर रिचर्चे फल का मूल्य नौ अंकों से अधिक होता है। तो मिलेनियम वाइल्ड जिनसेंग और अन्य पूरक जड़ी बूटियों के साथ आपको अकेले एक औषधीय आहार बनाने के लिए 200 से 300 मिलियन युआन खर्च करने होंगे। यह, क्या यह सिर्फ़ पैसे की बर्बादी नहीं है? यहाँ तक कि दुनिया का सबसे अमीर आदमी भी आपके द्वारा उसे बार बार उछाले जाने का सामना नहीं कर पाएगा। जुयू केवल जवाब में मुस्कुराई। हालाँकि उसके दोनों हाथों में ढेर सारे बैग थे, फिर भी वह धनुष के पास जाने के लिए उसके पास गई और हल्के से मुस्कुरा दी। इस बार मैं आपके लिए जो औषधीय आहार बनाने जा रहा हूँ, वह उस सामान्य आहार के समान नहीं है जो मैं आपको देता हूँ। इसे मेरे परिवार के पूर्वजों द्वारा लिखे गए रिकॉर्ड के आधार पर बनाया गया है। उसके अनुसार यह औषधीय आहार रामबाण अमृत की तरह होगा और इसे लेने वाले को अत्यधिक लाभ देगा। मुझे डर है कि मैं चाहकर भी खुद ज़्यादा नहीं पी सकता। क्यों धनुष से पूछा, चकित। मेरा शरीर चिकित्सा प्रभावकारिता को स्वीकार नहीं कर सकता, इसीलिए जू ने कहा। धनुष की आँखें चमक उठीं। उन्होंने इस पर विचार किया और फिर दृढ़ता से कहा, चूँकि आप वास्तव में एक संपूर्ण औषधीय आहार बनाना चाहते हैं तो मैं आपके इरादे का पालन करूँगा। मेरे पास मिलेनियम वाइल्ड जिनसेंग है। अपार्टमेंट में वापस आने के बाद मैं इसे आपको दे दूँगा। वास्तव में जूयू की अभिव्यक्ति बहुत बदल गई और उसने खुशी से पूछा, बेशक यह असली है, धनुष ने करारा जवाब दिया। मैंने धनुष ने कब झूठ बोला? आराम से है ना? आप इस मिलेनियम वाइल्ड जिनसन का केवल थोड़ा सा ही उपयोग कर सकते हैं। इसके अलावा आजकल जंगली जिनसेंग प्राप्त करना काफ़ी कठिन है। इसे पाकर तुम्हारे रोंगटे खड़े हो सकते हैं। चार घंटे बाद टॉमसन विला के अपार्टमेंट में हालाँकि धनुष लिविंग रूम में बैठा था, लेकिन दवा की तेज गंध फैल गई और पूरा हॉल भर गया। चाहे अमर लोक में हो या लौटने के बाद, उन्होंने हर तरह के औषधीय आहारों का काफ़ी सेवन किया था। लेकिन इस बार केवल सुगंध ने ही उसकी भूख जगा दी थी। कुछ ऐसा जो शायद ही कभी उसके साथ हुआ हो। ठीक है। अपने हाथ धो लो और इसे लो। जुयू अपने हाथों में एक एप्रन और एक बैंगनी पुलाव लिए रसोई से बाहर आई। जब वह भोजन कक्ष में आई तो उसने ध्यान से बैंगनी पुलाव का ढक्कन खोला और धनुष ने अपने हाथ धोए। औषधीय आहार की मधुर और सुगंधित सुगंध कमरे में बहुत तेज़ी से फैल रही थी।
धनुष के सामने रखकर वह झट से बोली, तुम किसान हो, इसलिए तुम बहुत बलशाली हो। इसे पीने के बाद ध्यान दें कि इस दवा के अंदर निहित प्रभावकारिता और ऊर्जा को नजरअंदाज न करें, स्वाद के कारण मर गई। धनुष बस मुस्कुराया और उसकी बातों पर कोई ध्यान नहीं दिया। जैसे ही वह कटोरा उठाकर पीने के लिए तैयार हुआ, उसने देखा कि जू यू पुलाव से एक छोटा चम्मच औषधीय आहार ले रही है और फिर अपनी गुलाबी जीभ का उपयोग सावधानी और सावधानी से उसे चाटने के लिए करती है। यह सही है। वह इसे चाट रही है। धनुष गंभीर और ठंडे जू यू के आदि हो चुके थे। अब जब उसने औषधीय आहार को चाटने के लिए अपनी कामुक गुलाबी जीभ का उपयोग करने की उसकी उपस्थिति को देखा तो आकर्षक भावना का एक असामान्य भाव और यहाँ तक कि एक मज़बूत आवेग भी उसके अंदर फूट पड़ा और उसके निचले पेट को गर्म महसूस कराया। मैं शापित हो जाऊँगा। धनुष ने जल्दी से अपना सिर नीचे कर लिया और वहाँ नीचे की गर्मी को दबाने के लिए चुपचाप हृदयग्नि शोधन कला का जाप किया। इस समय औषधीय आहार पीना सबसे महत्वपूर्ण कार्य था। आखिरकार भले ही यह दो कटोरे से कम था, इस औषधीय आहार ने 200 से 300 मिलियन युआन को जला दिया था, बड़ी रकम। क्या विलासिता है। बावजूद इसके इसे पीने से धनुष को चुभन महसूस हुई। उसके निगलने के बाद गर्म सनसनी की एक शक्तिशाली धार तुरंत फट गई। यह ऐसा था मानो वह गर्मी के हज़ारों धागों में बदल गया हो, एक ज्वार की लहर की तरह जो उसके अंगों और हड्डियों तक पहुँच गई हो। इसे जल्दी से पी लो, धनुष। ढक्कन खुलते ही प्रभावकारिता बहुत दूर निकल जाएगी। जितनी जल्दी आप इसे पिएँगे, उतनी ही अधिक प्रभावकारिता बनी रहेगी, जुलू ने ऊपर देखा और धनुष को याद दिलाया। अंत में उसने औषधीय आहार को ध्यान से एक घूंट भरकर चाटना बंद कर दिया। धनुष सुस्त लग रहे थे और उन्होंने तुरंत ही कटोरे में से सारा औषधीय आहार निगल लिया। जुयू के चेहरे पर एक चिंतित नज़र आ रही थी क्योंकि उसने बैंगनी पुलाव में बचे हुए औषधीय आहार को सीधे अपने आधे भरे कटोरे में डाल दिया और उसे अपने पेट में निगल लिया। गर्म धनुष द्वारा इसे समाप्त करने के बाद यही एकमात्र अनुभूति थी जिसे उन्होंने महसूस किया। उसने न केवल अपनी त्वचा पर गर्मी महसूस की, उसने अपने पूरे शरीर में गर्मी महसूस की और यहाँ तक कि उसके आंतरिक अंग भी भयानक गर्मी से लिपटे हुए थे। इस समय अपनी दृढ़ इच्छा शक्ति के बावजूद औषधीय शक्ति के अचानक फटने से धनुष अभी भी चक्कर खा रहा था क्योंकि उसे लग रहा था कि उसका पूरा शरीर एक पिघलने वाली भट्टी बन गया है। धनुष ने अपने दांत भींचे और ब्रह्मांडीय उत्पत्ति की स्वर्गीय कला के साथ ऊर्जा का संचार किया। वह अचानक चकित रह गया, क्योंकि औषधीय आहार से औषधीय शक्ति का विस्फोट उसकी कल्पना से दर्जनों गुना अधिक था। यहाँ तक कि अब तक उसने जिन सभी औषधीय गोलियों को परिष्कृत किया था, उन्हें मिलाकर इस औषधीय आहार की औषधीय शक्ति की तुलना नहीं की जा सकती थी। हालाँकि यह उनकी सबसे चौंकाने वाली खोज नहीं थी। सबसे चौंकाने वाली बात यह थी कि इस औषधीय ऊर्जा का अवशोषण प्रभाव निकला और साथ ही इसने दुनिया की आध्यात्मिक क्यूई को सभी दिशाओं से इकट्ठा किया, उसके चारों ओर उमड़ पड़ा और फिर उसे जबरन उसके शरीर में खींच लिया गया। यहाँ तक कि अंधेरे आकाश के ऊपर ब्रह्मांड में सितारों के समुद्र में भी अपनी बहुरंगी रोशनी थी, जो एक मूसलाधार सितारों की ऊर्जा के रूप में कंपन कर रही थी, जो समुद्र की लहरों की तरह नीचे उतर रही थी और लगातार उसके द्वारा आकर्षित और भस्म हो रही थी। इस प्रकार की शक्ति है।
धनुष ने इसे निखारने की पूरी कोशिश की। दुर्भाग्य से उसकी गति नहीं रख सका। चाहे वह औषधीय आहार, हेवन अर्थ स्पिरिचुअल क्यूई और सितारों की ऊर्जा में निहित शक्तिशाली प्रभावकारिता हो, यह नदी के पानी की तरह था जो उसके शरीर के शिरोबिंदु के अंदर घुसते ही नदी के पानी की तरह फट गया, उसकी मांसपेशियों, रक्त, आंतरिक अंग। उनके डेंटियन में ब्लैक होल ने इसे धीरे धीरे निगल लिया और फिर तेज़ी से चला गया। धीरे धीरे एक ऊर्जा भंवर स्तंभ का निर्माण किया जिसने लगातार एक विशाल चूसने वाली शक्ति को ब्लैक होल में निगलने के लिए फैलाया। जू यू धनुष के सामने हाथों में कटोरा लेकर बैठी थी। न केवल वह औषधीय आहार से प्रभावित थी, बल्कि वह धनुष के बहुत अधिक पीने से भी चिंतित थी। शुरुआत करने के लिए वह एक कृषक नहीं थी। भले ही धनुष ने उसे एक साधना तकनीक प्रदान की थी, उसे अभी भी ची के प्रवाह को महसूस करना था। हालाँकि इस समय वह स्पष्ट रूप से महसूस कर सकती थी कि सभी दिशाओं में अनगिनत ऊर्जा की लहरें थीं, जिसके कारण भोजन कक्ष में क्यूई प्रवाह अस्थिर हो गया, जबकि धधकती गर्मी की लहर धनुष से निकली और उसकी प्रस्फुटित आभा के कारण उसे कंपकंपी। मुँह दबाकर हंसना। कटोरी को पकड़े हुए वह बेबस होकर देखती ही रह गई कि धनुष के शरीर पर कपड़े पल भर में राख में बदल गए। वह उसकी त्वचा को लाल होते हुए देख सकती थी और उसके बालों से हल्के लाल रंग की रोशनी निकल रही थी, यहाँ तक कि उसके निचले शरीर पर दृढ़ मर्दानगी ने उसे विशेष रूप से जंगली बना दिया था। वह इस बात से अनजान थी कि धनुष इस समय पहले से ही एक बेहद खतरनाक स्थिति में पड़ चुका है, क्योंकि उसके औषधीय आहार या उसमें निहित एक विशेष ऊर्जा ने धनुष को बहुत परेशानी में डाल दिया था। हालाँकि ऊर्जा को अवशोषित करने वाली यह चूसने वाली शक्ति ब्लैक होल की चूसने वाली शक्ति से थोड़ी खराब थी, धनुष का शरीर अब विभिन्न ऊर्जाओं को अवशोषित कर रहा था, जबकि उसका शरीर कुछ हद तक इसका समर्थन करने में असमर्थ था। धनुष का शरीर कांपने लगा। वह स्वर्ग, पृथ्वी, आध्यात्मिक क्यूई और सितारों की ऊर्जा को अलग करना चाहता था, लेकिन औषधीय आहार के भीतर निहित विशेष बल ने व्यावहारिक रूप से इसे नियंत्रित करने की उसकी क्षमता को शून्य कर दिया। जैसे ही वह लगभग अपनी सीमा तक पहुँच गया, उसके दिल के भीतर अचानक एक ज्वाला प्रकट हुई और कुछ ही समय बाद उसके फेफड़ों में एक सुनहरी लौ, उसके जिगर में एक सियान की लौ और उसकी तिल्ली में एक पीली लौ दिखाई दी। ये ज्वाला बीज पदार्थ थे, जो पाँच तत्वों की अग्नि के अनुरूप थे। भले ही धनुष ने अनगिनत बार विनाशकारी घटनाओं का सामना किया था, उनमें से कुछ ही उन्हें हताश कर सकती थीं। लेकिन इस समय उनके पास हताशा भरे विचार आए। प्रकट होना चाहिए पंच तत्वों की दिव्य अग्नि, बलिदान की पेशकश देवताओं और राक्षसों को स्वर्ग में करनी चाहिए। यह अमर दुनिया और राक्षसों के दायरे में व्यापक रूप से परिचालित प्रसिद्ध वाक्य था। इसका मतलब यह है कि एक बार एक कृषक के शरीर में पंच तत्वों की यह दिव्य अग्नि एक ही समय में प्रज्वलित हो जाती है, उसे स्वर्ग और पृथ्वी को श्रद्धांजलि देने के लिए अपनी आत्मा का उपयोग करना चाहिए, यहाँ तक कि देवता और दानव भी कोई अपवाद नहीं थे। इस तरह का बलिदान उसकी आत्मा को मिटाने और बिखेरने, स्वर्गीय दाव कानूनों में एकीकृत करने के समान था। यह तब विलुप्त हो जाएगा और अनंत काल के लिए अस्तित्व के दूसरे रूप में मौजूद रहेगा। मैं तैयार नहीं हूँ।
धनुष गुस्से से अपनी आत्मा से दहाड़ा। लेकिन सितारों की ऊर्जा और स्वर्ग पृथ्वी आध्यात्मिक क्यूई जो उसके शरीर में डाली गई, न केवल कमज़ोर नहीं हुई, बल्कि इसके बजाय बढ़ गई। उसके शरीर के अंदर औषधीय आहार से उत्पन्न विशेष ऊर्जा गाढ़ी हो गई और मज़बूत चूसने वाली शक्ति उत्पन्न हुई। वह ब्लैक होल के अस्तित्व से चिढ़ता था जो उसके डेंटियन में दिखाई देता था क्योंकि यह बहुत सारे खजानों को खा जाता था। यहाँ तक कि इसने हेवनली पाथ, यूनिवर्स ट्री और उस दिव्य तलवार को भी निगल लिया जिसे वह महत्व देता था और जिसे वह बहुत महत्व देता था। लेकिन इसी क्षण उन्होंने महसूस किया कि इस ब्लैक होल की भक्षक शक्ति काफ़ी दूर थी। उन्होंने आशा व्यक्त की कि इसकी विनाशकारी शक्ति मज़बूत हो जाएगी और यह सबसे अच्छा होगा यदि यह अपने शरीर के अंदर बढ़ती स्वर्ग पृथ्वी आध्यात्मिक क्यूई और सितारों की ऊर्जा को सफ़ाई से खा सके। कुछ गलत है। अचानक धनुष का रंग ज़बरदस्त रूप से बदल गया और उसका शरीर और भी कांपने लगा। उन्होंने पाया कि औषधीय आहार में निहित विशेष ऊर्जा अब पूरी तरह से स्वर्ग पृथ्वी आध्यात्मिक क्यूई और सितारों की ऊर्जा को अवशोषित नहीं कर रही थी, बल्कि वातावरण में विभिन्न ऊर्जा, जैसे वे उसके शरीर में चूसे जाने लगे। पंचतत्वों की जलती हुई दैवीय अग्नि की निरंतर बढ़ती तीव्रता के साथ साथ विभिन्न ऊर्जाओं का उसके शरीर में प्रवेश करने की गति तीव्र से तीव्रतर होती जा रही थी। क्या यह आग में ईंधन जोड़ रहा है? धनुष अंदर ही अंदर शोक मनाए बिना नहीं रह सका। वह इस बात से अनभिज्ञ था कि उसके शरीर के सारे बाल पहले से ही राख में बदल गए थे। उसका शरीर सुर्ख लाल हो गया था। रक्त वाहिकाएँ और नसें स्पष्ट रूप से दिखाई देने लगी थीं, मुड़ गई थीं और केंचुओं की तरह बदल गई थीं। बस जैसे ही धनुष निराशा में गिरा, एक गहरी प्राचीन और उलटफेर भरी आभा अचानक उसकी आत्मा के समुद्र में पतली हवा से प्रकट हुई। दो सुनहरे प्राचीन धागों ने एक उज्ज्वल चमक बिखेरी और धीरे धीरे सुनहरी रोशनी फैलते ही लुप्त हो गई। धनुष नहीं जानता था कि वे दो रंग कौन से थे, क्योंकि उसने उन्हें पहले कभी नहीं देखा था। लेकिन वह किसी तरह उनके भीतर निहित अर्थ को जानता था, यिन और यांग। इसका मतलब क्या है? हताशा के बीच धनुष के दिल में उम्मीद जगी। वह इस तरह के अंधेरे प्राचीन आभा में आया था और पहले भाग गया था और इसलिए जानता था कि यह ब्रह्मांडीय उत्पत्ति साधना की उनकी स्वर्गीय कला द्वारा प्रेरित एक अनुस्मारक था। उन्होंने यिन यांग अवधारणा पर कुछ गहराई भी सीखी और प्राप्त की थी। संक्षिप्त भ्रम के बाद ताओ ते चिंग में लिखी एक पंक्ति उनके दिमाग में प्रकट हुई, ताओ एकता को जन्म देता है, एकता से द्वैत उत्पन्न होता है, द्वैत से त्रित्व उत्पन्न होता है और त्रित्व से असंख्य वस्तुएँ उत्पन्न होती हैं। हर चीज़ में यिन होता है और यांग होता है, क्योंकि वे सामंजस्य में हैं। क्या इसका मतलब है यिन और यांग का सामंजस्य? परमानंद धनुष के अंदर पैदा हुआ, लेकिन फिर कुछ ही सेकंड में शून्य में गायब हो गया। उन्होंने अपने शरीर के अंदर की स्थिति को पहले ही भांप लिया था और महसूस कर लिया था। पंच तत्वों की दैवीय अग्नि का प्रज्वलन यांग अग्नि के अत्यधिक जलने के कारण हुआ, जबकि धातु, लकड़ी, जल, अग्नि और पृथ्वी पाँच तत्वों के ताओ थे जो साथ साथ मौजूद थे और एक दूसरे के पूरक थे। जबकि उसका शरीर वास्तव में यांग क्यूई का खोल था, केवल यिन क्यूई ही पाँच तत्वों की दिव्य अग्नि को नष्ट कर सकता था और उसकी दुर्दशा को हल करने का एकमात्र तरीका यिन और यांग के बीच सामंजस्य स्थापित करना था। लेकिन मैं यिन ऊर्जा कहाँ से प्राप्त कर सकता हूँ? नहीं, एक है।
धनुष जो अपनी आदिम कैओस फोर्स के चक्कर लगा रहा था, ने अचानक अपनी लाल आँखें खोली। फिर उसकी दृष्टि जुयू पर पड़ी, जिसने अभी भी कटोरे को पकड़ रखा था, फिर भी उसका चेहरा बिना रंग का, चिंतित और चिंता से भरा हुआ था। मेरी सहायता करो। धनुष के मुँह से दो शब्द निकल गए, लेकिन उसकी आवाज़ असाधारण रूप से कर्कश थी। मैं आपकी कैसे मदद कर सकता हूँ? तेज़ी से जुयू से पूछा। धनुष ने अपनी मुट्ठी कसकर पकड़ ली। उसकी उंगलियों और उसके हाथों के पिछले हिस्से में दरारें आ गई थीं। फिर उसके गले से कुछ शब्द निकले, हो मेरी औरत। जैसे ही उसकी आवाज़ फीकी पड़ गई, वह तुरंत जूयू के सामने आया। उसने तुरंत उसे उठाया और गले लगा लिया। जैसे ही उसने बेडरूम में प्रवेश किया, जूयू के शरीर पर कपड़े फटे हुए थे। एक झटके में घबराई हुई और भयभीत जूयू पूरी तरह से नग्न थी, क्योंकि उसे अपने निचले शरीर में दर्द महसूस हो रहा था। पल की बढ़ती उछाल और काम। धनुष ने महसूस किया कि उसके निचले शरीर से उसके शरीर में एक शीतल ऊर्जा का संचार हो रहा है। उसका दिमाग अभी भी बरकरार था, लेकिन उसे यह कहने के लिए पूरी ताकत लगानी पड़ी, अपनी साधना को परिचालित करो। ज्यूयू पहले से ही वर्णन से परे पीड़ित और दयनीय थी क्योंकि उसने कभी उम्मीद नहीं की थी कि इस समय धनुष द्वारा उसकी पवित्रता को छीन लिया जाएगा। हालाँकि उसने इस अवसर के लिए खुद को मानसिक रूप से तैयार कर लिया था, लेकिन नुकसान की भावना अभी भी एक दर्दनाक संवेदना के साथ थी। धनुष की आवाज़ तेज नहीं थी, लेकिन वह साफ़ साफ़ सुन सकती थी। उसने दर्द को दबा दिया और धनुष द्वारा दी गई साधना प्रणाली के अनुसार अपने शरीर के भीतर ची प्रवाह को देखने की कोशिश करने लगी। ओह! जूयू को यह जानकर आश्चर्य हुआ कि जैसे ही उसे क्यूई प्रवाह का अनुभव होने लगा, उसके निचले शरीर से गर्मी का एक कतरा आया। इसके अलावा अपने विचारों में हेरफेर करने के साथ साथ उन्होंने साधना तकनीक के संचलन मार्ग के अनुसार उस गर्म धारा को अपने शिरोबिंदु के माध्यम से प्रवाहित करने के लिए नियंत्रित करना शुरू कर दिया। यह पीड़ादायक है। पहले भरे हुए एक्यूपॉइंट पर गर्म करंट प्रवाहित होने के बाद यह सीधे बलपूर्वक आगे की ओर भाप से लुढ़का और यहाँ तक कि ब्लॉकिंग ग्रेश मैटर के माध्यम से टूट गया, जिसने उस एक्यूपॉइंट को अगले संकीर्ण मेरिडियन में प्रवेश करने के लिए रोक दिया। दर्द दर्द, ज़्यादा दर्द। जुयू लगभग डूब चुकी थी और दर्द के कारण दम तोड़ चुकी थी। उसे ऐसा लगा जैसे वह अशांत महासागर में एक अकेली नाव थी। दर्द बार बार आ रहा था, गर्मी लगातार बढ़ रही थी और साधना तकनीक के परिसंचरण मार्ग के आधार पर प्रतिबिंब बिंदुओं से गुजरती रही। समय उड़ गया। जुयू को ऐसा लगा जैसे वह एक साल की तरह एक दिन गुजर गई, दर्द में इधर उधर भटकती रही और जल्द ही अपनी इच्छा शक्ति की सीमा तक पहुँच गई। अचानक एक जोर का धमाका हुआ और उसका पूरा शरीर ऐंठने लगा। गर्मी की लहरें ज्वालामुखी विस्फोट की तरह प्रतीत होती हैं क्योंकि यह उसके निचले शरीर से और उसके शरीर के बाकी हिस्सों में बढ़ जाती है। लेकिन इस समय अपनी साधना तकनीक को परिचालित करने के लिए आवश्यक सभी अवरुद्ध प्रतिबिंब बिंदु खुल गए और एक संपूर्ण स्वर्गीय सर्किट बनाने के लिए जुड़ गए। दर्द धीरे धीरे उबलती हुई गर्मी के नीचे मर गया, एक अकथनीय आराम से बदल गया जिसने धीरे धीरे उसके पूरे अस्तित्व को ढक दिया। उस तरह का आराम एक ऐसा एहसास था जिसे उसने अपने जीवन में कभी अनुभव नहीं किया था। उसकी तुलना अभी अभी महसूस की गई अनुभूति से करना स्वर्ग और नर्क की तुलना करने के समान था। अद्भुत अनुभूति ने उसके लालच को जगाया और उसे मोहित कर लिया।
इस समय उसके मन में अचानक यह विचार आया कि अगर वह अनंत काल के लिए इस आराम में खुद को लीन कर सकती है तो वह कभी नहीं जगेगी। हालाँकि वह इस बात से अनजान थी कि उबलती गर्मी के बीच ट्रू एसेंस का एक हल्का चमकीला धागा बनना शुरू हो गया था, और नहीं उसे इस बात का एहसास था कि उसके ट्रू एसेंस के साथ चुपचाप फ्यूज होने के बाद तरल अवस्था में एक विशेष ऊर्जा पदार्थ में एक और विशेष ऊर्जा का निर्माण होता है। समय बीतने के साथ यह तरल पदार्थ तेज़ी से अधिक प्रचुर मात्रा में हो गया, जबकि उसके शरीर में शिरोबिंदु व्यापक हो गए और इसके चैनल की दीवारें अधिक लचीली हो गईं। रात की मंद रोशनी आखिरकार आ ही गई। बड़ा बिस्तर अब नहीं हिल रहा था और धनुष के शरीर की लाली फीकी पड़ गई थी। उनके शरीर के अंदर पंच तत्वों की दिव्य अग्नि पहले ही बुझ चुकी थी और यहाँ तक कि उनकी हल्की सी फटी हुई त्वचा भी अपनी पुरानी स्थिति में आ गई थी। धनुष ने ब्रह्मांडीय उत्पत्ति की स्वर्गीय कला के अनुसार ऊर्जा के संचलन को पागलपन से नियंत्रित किया। उसके पास अपने डेंटियन के अंदर की स्थिति का निरीक्षण करने की ऊर्जा भी नहीं थी। उसका सारा मन उसके पूरे अस्तित्व से जुड़ा हुआ था। तेज़ी से बहने वाली प्राइमल कैओस फोर्स के बीच उन्हें जूयू के शरीर के अंदर की स्थिति के बारे में पता भी नहीं था। उसे केवल एक ही बात का ज्ञान था। वह था उसके शरीर के अंदर उसकी साधना का महान दिव्य परिपथ और जूयू ने एक उत्तम साधना तकनीक परिसंचरण मार्ग का निर्माण किया था। यह परिवर्तन का एक संपूर्ण नोटर स्तर था, जो यिन और यांग के संतुलन राज्य के तहत गठित किया गया था। धनुष ने अपने बगल में चल रही जू की फटी फटी सांसों पर ध्यान नहीं दिया और न ही उसने उसके शरीर के अंदर की स्थिति पर ध्यान दिया, क्योंकि उसकी चेतना एक झटके में उसके शरीर के अंदर पूरी तरह से डूब गई। वास्तव में क्या चल रहा है? जैसे जैसे उसकी चेतना उसके आंतरिक अंगों, हड्डियों, शिरोबिंदु, स्नायुबंधन और मांसपेशियों की स्थिति पर छाई, उसने ध्यान से उन सभी का अवलोकन किया। उन्हें जो आश्चर्य हुआ वह यह था कि कोई सुधार नहीं हुआ था और उनकी पिछली स्थिति के समान ही थी, नहीं उन्हें ज़्यादा नुकसान हुआ था। लेकिन जैसे ही उनकी चेतना ने उनके दांतियन में प्रवेश किया, तभी धनुष अपने आंतरिक परिवर्तनों से चौंक गए। उनके डेंटियन के विशाल स्थान के अंदर वोर्टेक्स ब्लैक होल पूरी तरह से गायब हो गया था, जिसकी जगह एक लघु दुनिया ने ले ली थी। पहले के खाली स्थान में अब असंख्य सूर्य, चंद्रमा और तिल के आकार के तारे थे। सितारों के रंग विविध थे, लाल, नारंगी, पीला, हरा, नीला नीला और बैंगनी। चकाचौंध करने वाला लघु जगत स्वप्न के समान काल्पनिक था। विशाल अनंत ब्रह्मांड की तुलना में यह वास्तव में एक लघु स्थान था, लेकिन यह क्षेत्र भी उसके डेंटियन के अंदर के स्थान से सैकड़ों या हज़ारों गुना बड़ा था। जैसे ही धनुष का विचार फैला, वह चौंक गया। उनका विचार पूरे अंतरिक्ष को कवर करने में सक्षम था। अपनी सटीक धारणा के तहत उन्होंने पाया कि अंतरिक्ष अप्रत्याशित रूप से विस्तार कर रहा था, यद्यपि धीरे धीरे इसके अलावा धनुष ने एक पेड़ भी देखा जो दस मीटर ऊँचा हरा भरा दिखता था। यह हेवनली पाथ यूनिवर्स ट्री का बीज था जो अंकुरित हुआ था, जड़ पकड़ चुका था और धीरे धीरे बड़ा हुआ था। पेड़ के तने के पास चमकदार बहुरंगी रोशनी वाली एक लंबी तलवार चुपचाप तैर रही थी। अन्य वस्तुओं के बारे में क्या? धनुष ने एक बार अपने डेंटियन के अंदर बहुत सारी वस्तुएँ संग्रहित की, लेकिन वे सभी किसी समय बिना किसी निशान के गायब हो गईं।
वह कारण और कारण को स्पष्ट करना चाहता था, इसलिए अब वह चुपचाप ब्लड गजलर डैगर को अपने डेंटियन के अंदर अंतरिक्ष में ले गया। बस बस। ठीक उसी समय जब रक्तगुजर डैगर ने डेंटियन अंतरिक्ष में प्रवेश किया, एक चूसने वाली शक्ति को लंबी तलवार से प्रेषित किया गया था और रक्तगुजलर डैगर में निहित ऊर्जा विरोध नहीं कर सकती थी, लेकिन लंबी तलवार द्वारा खींची और खा ली जा रही थी, और अदृश्य ऊर्जा ने खंजर को भी प्रभावित किया क्योंकि यह जंग लगने लगा। क्या? क्या चल रहा है? धनुष ने जल्द से जल्द ब्लड गजलर डैगर को नियंत्रित किया और डेंटियन अंतरिक्ष को छोड़ने के लिए जितनी जल्दी हो सके। लेकिन जैसा कि खंजर कुछ ही सेकंड में पूरी तरह से बर्बाद हो गया था, वह रोना चाहता था लेकिन आँसू नहीं थे। खंजर अब लोहे के टुकड़े के सिवा कुछ नहीं था और उसमें भूत प्रेत के हथियार का नामो निशान भी नहीं था। क्या यह हो सकता है कि लंबी तलवार? धनुष का विचार आगे बढ़ा और तुरंत तलवार में समा गया। कुछ अकथनीय हुआ जब उसने पाया कि वह वास्तव में इसे अपने दिमाग से नियंत्रित कर सकता है और इसे अपने शरीर के बाहर जारी कर सकता है। यह पूरी तरह से उनके नियंत्रण में था क्योंकि उन्होंने इसे अपनी उंगलियों से चलाया। उन्होंने यह भी महसूस किया कि इसके अंदर एक बहुत बड़ी ऊर्जा समाहित है। यह देवत्व का एक हथियार है। निश्चित रूप से सबसे अच्छा अमर हथियार तलवार से बेहतर है, जिसे मैंने एक बार इस्तेमाल किया था जब मैं अमर दुनिया में सर्वोच्च था। ऐसा जान पड़ता है कि जो कुछ मैंने अपने शरीर में संचित किया है, वे सब इस लंबी तलवार के द्वारा खा गए हैं। वह पहले थोड़ा व्यथित महसूस करता था, लेकिन फिर वह भावना एक पल में गायब हो गई क्योंकि वह इस लंबी तलवार को पूरी तरह से नियंत्रित करने में सक्षम था। इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि वे वस्तुएँ कितनी महान थीं, यह इस दैवी अस्त्र की तुलना में कुछ भी नहीं था जो वास्तव में उसका था। धनुष इसके अंदर की आत्मा को भी महसूस कर सकता था। ऊर्जा बहुत प्रबल थी, लेकिन उसकी चेतना और प्रज्ञा अभी भी बहुत कमजोर थी। इससे पहले कि वह एक तलवार की आत्मा में जन्म ले सके और एक अमर या दिव्य हथियार बन सके जो वास्तव में उसका था, उसे समय और निरंतर संचय करना होगा। ओह! अचानक धनुष ने पाया कि उसके डेंटियन अंतरिक्ष के अंदर बाकी की तुलना में एक ग्रह बड़ा था, जबकि उसके डेंटियन में प्राइमल कैओस फोर्स लगातार जुड़ा हुआ था और ग्रह से बाहर आया था। जैसा कि उन्होंने कॉस्मिक जेनेसिस की स्वर्गीय कला के मार्ग के अनुसार अपनी साधना को परिचालित किया, ग्रह से लीक होने वाली प्राइमल कैओस फोर्स पागलपन से बाहर निकल गई और उनके शरीर के अंदर मेरिडियन में प्रवेश कर गई, जबकि उनके मेरिडियन के अंदर प्राइमल कैओस बल का अधिकांश हिस्सा बाहर निकल गया। उस ग्रह में फ्यूज खोज ने धनुष को चकित कर दिया। लेकिन इसका अध्ययन करने की एक लंबी अवधि के बाद उन्होंने पाया कि यह तथाकथित ग्रह एक बार प्रेत था जिसने ब्रह्मांड में अनगिनत सितारों को निगल लिया था और अंतः अवशोषित प्राइमल कैओस फोर्स से बना था। दूसरे शब्दों में प्रत्येक ग्रह का निर्माण ऊर्जा से हुआ है। जब तक अधिक ऊर्जा होगी तब तक ग्रह बड़ा हो जाएगा। ऐसा लग रहा था कि असली ग्रह बनाना मुश्किल नहीं है। बहुत देर के बाद धनुष ने एक कड़वी मुस्कान बिखेरी और उसकी बंद आँखें धीरे धीरे खुली। वह केवल यह जानने के बाद असहाय महसूस करता था कि ये ग्रह प्राइमल कैओस फोर्स से बने हैं।
बहरहाल, ब्रह्मांड के बाद से यह अभी भी एक अच्छा काम था और ये दुनिया उसके निर्माता, भगवान के रूप में उसके अंदर बनी थी। हालाँकि करोड़ों ग्रहों के निर्माण के लिए प्राइमल कैओस फोर्स की कितनी आवश्यकता होगी जो तब संचित होकर एक पूरी तरह से विशाल ग्रह बन गया। आप जाग रहे हैं? यह अज्ञात था कि जू ने कब अपनी ब्रा पहन ली थी। वह अब धनुष को एक ओर से देख रही थी। हालाँकि उसने पाया कि धनुष जाग गया था और कुछ शर्मीला और शर्मा रहा था, फिर भी उसने उसे सीधे देखा। धनुष को इस समय अजीब और शर्मिंदगी महसूस हुई। वह उसके शरीर का हाल पूछना चाहता था। यह पूरी तरह से एक महत्वपूर्ण क्षण था और उन्हें ऐसा करने के लिए मजबूर होना पड़ा। वह अभी भी उस दर्द को स्पष्ट रूप से याद कर सकता है जो उसने पहले सहा था। सूखी खांसी को बाहर निकालने के बाद धनुष फिर उठ बैठा और मुस्कुराकर बोला, क्या तुम ठीक हो? जूयू भी बैठ गई। उसने अपना सिर हिलाया और धीरे से जवाब दिया, मैं ठीक हूँ। और धन्यवाद। आप मुझे धन्यवाद दे रहे हैं, धनुष अवाक रह गया। उसे अपनी स्त्री के रूप में लेने के लिए वह मुझे धन्यवाद क्यों देगी? आपने मुझे पहले कहा था कि क्यूई के प्रवाह को महसूस करना आसान नहीं है। और यह कि इसे नियंत्रित करने के लिए डेढ़ साल की आवश्यकता होगी, और अगर मुझे अपनी खेती को ट्रू एसेंस में बदलना है तो अभी भी एक या दो साल की आवश्यकता होगी। मुझे नहीं पता कि आपने क्या मतलब इस्तेमाल किया, लेकिन मुझे यकीन है कि मैंने साधना पथ में कदम रखा है, एक साधक बन गया है, जिसके पास सच्चा सार है। क्या? धनुष ने अचानक पहले की स्थिति को याद किया और तुरंत उसकी नब्ज महसूस करने के लिए जूयू की कलाई पकड़ ली। आधा मिनट बाद उसके चेहरे पर एक अजीब सा भाव आया, क्योंकि उसने पाया कि उसके शरीर के अंदर न केवल ट्रू एसेंस मौजूद था, बल्कि इसकी मात्रा भी अधिक थी। यिन और यांग के बीच सामंजस्य ने जूयू को फाउंडेशन स्थापना चरण के शुरुआती स्तर तक प्रेरित किया। सीधे कूदना और क्यूई शोधन चरण को छोड़ देना। धनुष का मुँह कुछ देर फड़कने से खुद को रोक नहीं सका। यह एक ही समय में काफ़ी अविश्वसनीय और बेतुका था, और फिर भी उन्हें इसे एक तथ्य के रूप में स्वीकार करना पड़ा। क्या इसका मतलब यह नहीं था कि यह दुर्भाग्य जूयू के लिए आशीर्वाद में बदल गया था? दूसरी ओर जूयू धनुष के विचारों से अनजान थी। उसके निर्दोष सुंदर चेहरे पर एक मुस्कान थी जैसे उसने कहा, मुझे अब एक किसान के रूप में गिना जाना चाहिए, है ना? आप मुझे कुछ जादुई मंत्र कब सिखा सकते हैं? यदि आप इसे सीखना चाहते हैं तो आप इसे किसी भी समय कर सकते हैं, धनुष हंसे बिना नहीं रह सका। हालाँकि आपको पहले मुझे इस औषधीय आहार के बारे में बताना चाहिए। उसकी पूछताछ सुनने पर जूयू का चेहरा थोड़ा बदल गया और उसने धीमी आवाज़ में जवाब दिया, वह, मैं वास्तव में क्षमा चाहता हूँ। इस औषधीय आहार गर्म बर्तन को उबालने का यह मेरा पहला अवसर भी था। तुम पहले भयानक दिखते थे और शायद यह तुम्हारे लिए बहुत खतरनाक था। क्या अब आप ठीक हैं? धनुष ने अपना सिर हिलाया और मुस्कुराते हुए कहा, न केवल मैं ठीक हूँ, बल्कि मुझे इससे बहुत फ़ायदा भी हुआ है। मूल रूप से मैंने सोचा था कि औषधीय मृत्यु केवल मज़बूत और शक्तिशाली औषधीय शक्ति होगी, यह देखते हुए कि इसकी सामग्री कितनी महँगी थी, लेकिन मुझे यह उम्मीद नहीं थी कि इसमें एक अजीब ऊर्जा होगी। इसने मेरे शरीर के अंदर ज़बरदस्त बदलाव किए। ऐसा लगता है कि आपके मियाओ क्षेत्र में वास्तव में बहुत सारी अच्छी चीज़ें हैं।
क्या आप मेरे साथ वापस आना चाहते हैं? यह सुनकर जुयू ने मुस्कुराते हुए पूछा। धनुष ने इसके बारे में सोचने के बाद कहा, मुझे डर है कि मेरे पास अल्पावधि में समय नहीं होगा। जब तक मैं कुछ मामलों को संभालना समाप्त नहीं कर लेता, तब तक प्रतीक्षा करें। मैं बाद में फिर से कनास जा रहा हूं क्योंकि मैंने सिक्स स्टार लाइट एरे के कुछ बिंदुओं पर शोध किया है, इसलिए अगर मैं वहां जाता हूं और सरणी को फिर से देखता हूं तो मैं एक नई प्रगति कर सकता हूं। हो सकता है कि मैं इस सिक्स स्टार लाइट एरे को सीधे क्रैक कर सकूं और उस Immortal ट्रोव को ले सकूं। जब तुम कनास जाओ तो मुझे अपने साथ ले जाओ, जूयू ने जल्दी से कहा। मैं यह भी देखना चाहता हूं कि अमर ट्रोव के अंदर कौन सी वस्तुएं जमा हैं। ठीक है, धनुष सीधे सहमत हुए। इसके तुरंत बाद वे दोनों चुप हो गए और शर्मनाक माहौल ने उन्हें अजीब महसूस कराया, नहीं कुछ बोले क्योंकि उन्हें नहीं पता था कि क्या कहना है। कुछ देर बीत जाने के बाद धनुष से रहा नहीं गया और उसने पूछा, क्या हम थोड़ी देर आराम कर लें? जुयू ने बाहर आसमान में देखा। उसने फिर सिर हिलाया और कहा, ठीक है। क्या तुम मेरा साथ दोगे? ठीक है। दोनों ने एक दूसरे को गले लगाया और जल्द ही सो गए। यह पता नहीं चल पाया कि कितनी देर बीत जाने के बाद सोते हुए धनुष की नींद खुल गई और उसके मोबाइल की घंटी बजने लगी। जुयू जो उसकी बाहों में सो रही थी, ने अपनी आंखें खोली और पूछा, कोई बुला रहा है? धनुष ने सिर हिलाया और मोबाइल लेने के लिए हाथ बढ़ाया। उसने देखा कि कॉल करने वाला कांगजिया था और इसके माध्यम से कनेक्ट करने के बाद उसने पूछा, क्या हो रहा है कांगजिया? हम अभी शंघाई में हैं, बॉस। आप कहाँ हैं? कांगजिया ने मुस्कुराते हुए कहा। क्या तुमने नहीं कहा था कि तुम दो या तीन दिन बाद यहाँ आओगे? आज आप शंघाई कैसे पहुंचे? धनुष ने एकटक देखा और चकित स्वर में पूछा। बॉस, आप भ्रमित हैं या कुछ और? कांगजिया असमंजस में थी कि उसे रोना है या हंसना है। वह तीन दिन पहले था। धनुष ने फटाफट तारीख पर नजर डाली और पाया कि वह वास्तव में तीन दिन बाद की तारीख थी। उन्हें उम्मीद नहीं थी कि औषधीय आहार का एक कटोरा पीना, किसी संकट का अनुभव करना, लाभ प्राप्त करना, जूलू को अपनी पत्नी के रूप में लेना और थोड़ी देर के लिए झपकी लेना इतना लंबा समय बिताने जैसा साबित हुआ। सीधे ब्लू स्टार विला के लिए चलें। मैं अब वहां जा रहा हूं। ठीक है। फोन काटने के बाद धनुष ने मोबाइल फोन बेडसाइड टेबल पर रख दिया और कहा, मुझे कुछ करना है, इसलिए मुझे पहले जाना होगा। कांगजिया और कंपनी के कुछ लोग शंघाई पहुंचे हैं और मुझे उनके साथ प्रोजेक्ट टेंडर पर चर्चा करने की आवश्यकता है। क्या यह शानदार तांग निगम के सीईओ कांगजिया है? हाँ, धनुष ने सिर हिलाया। वह बहुत सुंदर है, जू ने टिप्पणी की। धनुष यह नहीं बता सका कि उसकी टिप्पणी का कोई अर्थ है या नहीं, लेकिन उसने फैटी युवान को एक बार यह कहते हुए सुना कि उसे एक महिला के सामने किसी अन्य महिला की प्रशंसा नहीं करनी चाहिए, इसलिए उसकी टिप्पणी का जवाब नहीं दिया और मुस्कुराते हुए कहा, मुझे कल शाम को आजाद होना चाहिए, इसलिए मैं तुम्हें लेने आऊंगा रात का खाना। ठीक है।
जुयू ने थोड़ा अनिच्छुक महसूस किया, लेकिन वह फिर भी अपनी भावनाओं को नियंत्रित करने में सफल रही और फिर सिर हिलाया। इससे पहले धनुष के साथ उसका रिश्ता वास्तव में पति पत्नी नहीं था और वह कभी कभार ही उसे याद करती थी और महसूस करती थी कि उसे उसकी याद आनी चाहिए। लेकिन यह कहते हुए कि उसके प्रति उसका स्नेह था, वह उसे केवल थोड़ा सा ही पसंद करती थी और बहुत अधिक भावनाएँ जुड़ी नहीं थीं। लेकिन अब अलग था, क्योंकि उसने अपना पूरा दिल और शरीर धनुष को दे दिया था और इस तरह आधे दिन के लिए भी उससे अलग होने के लिए अनिच्छुक महसूस कर रही थी। ठीक है, चलो तैयार हो जाओ। धनुष मुस्कुराया और उसके माथे को चूमा, फिर अपनी इंटरस्पेशियल रिंग से कपड़ों का एक नया सेट लिया। Blue star villa complex. Kang Jia दो बार से अधिक वहां आ चुकी थी, इसलिए सुरक्षा गार्डों ने उसे नहीं रोका। विला में दो गृहस्थों ने भी उसके साथ घर की मालकिन के रूप में व्यवहार किया और उसे गर्म भोजन परोसा। लेकिन कांगजिया ने चॉपस्टिक्स को छुआ तक नहीं। धनुष के घर लौटने के बाद और भोजन कक्ष में विचारों में खोए हुए कंगजिया को देखा, वह मुस्कुराया और विपरीत दिशा में बैठ गया। आप किस बारे में सोच रहे हैं? कांगजिया अपने होश में वापस आ गई, एक सुंदर मुस्कान फिर उसके सुंदर चेहरे पर दिखाई दी जैसे उसने कहा, यह कुछ भी नहीं है। यह बस मैं हाल ही में बहुत थका हुआ महसूस कर रहा हूँ। मैं प्रोजेक्ट टेंडर के मुद्दों को संभालने के बाद छुट्टी मनाने के लिए विदेश जाना चाहता हूँ। आप स्वयं समय की व्यवस्था कर सकते हैं, धनुष ने सिर हिलाया और मुस्कुराते हुए कहा, लेकिन जाने से पहले मुझे पहले से बुला लेना। मैं तुम्हारी रक्षा के लिए कुछ लोगों को भेजूंगा। नहीं, मेरे अंगरक्षक काफी हैं। कांगजिया ने अपना सिर हिला दिया। आपको लगता है कि वे पर्याप्त हैं, लेकिन मुझे ऐसा नहीं लगता, धनुष ने आह भरी। यह चीन में अपेक्षाकृत सुरक्षित है और आपके अंगरक्षक आपकी पूरी तरह से रक्षा कर सकते हैं, चाहे वह गुप्त रूप से हो या सार्वजनिक रूप से। लेकिन जब आप विदेश में होंगे तो यह अलग होगा। मैग्निफिसेंट टैंक कॉरपोरेशन के कई उत्पादों पर कई ताकतें लालची निगाहों से नजर गड़ाए हुए हैं, इसलिए मुझे यकीन है कि देश से बाहर कदम रखते ही कई ताकतें आपको घूरेंगी। वे तुम पर घात लगाने और तुम्हारा अपहरण करने के लिए हर संभव प्रयास करेंगे। कांगजिया की भौहें थोड़ी टेढ़ी हैं। उसने इस पर विचार किया और कहा, तो भूल जाओ, मुझे छुट्टी नहीं लेनी चाहिए थी। धनुष ने मुस्कुराते हुए कहा, यदि आप ठीक हैं तो मैं आपको एक अच्छी जगह की सिफारिश कर सकता हूं। कहा, कांगजिया से पूछा। हमारा भविष्य का आधार और मुख्यालय नौ ड्रैगन द्वीप। यिनिन अब वहां है, धनुष ने उत्तर दिया। कांगजिया की आंखें चमक उठीं और आगे देखते हुए बोली, मुझे पता है कि आपने नाइन ड्रैगन्स द्वीप खरीदा है और यह अभी भी पुनर्निर्माण के दौर से गुजर रहा है, लेकिन मैंने अब तक एक बार भी उस जगह का दौरा नहीं किया है। तो ठीक है, मैं खेलने के लिए वहां जाऊंगा। धनुष मुस्कुराया और सिर हिलाया। कंगजिया को खाने के लिए कहने के बाद उन्होंने खाना खाते समय बातचीत जारी रखी और थोड़ी देर बाद इसे समाप्त कर दिया। जैसे ही वे लिविंग रूम की ओर बढ़े, तब उन्हें उससे पता चला कि मैग्निफिसेंट टैंक कॉरपोरेशन के सभी वरिष्ठ अधिकारी जो उसके साथ शंघाई आए थे, सभी को पैराडाइज मैनर में रहने की व्यवस्था की गई थी। उन्हें जो आश्चर्य हुआ वह यह था कि कंगजिया ने निविदा बैठक के लिए स्थान भी निर्धारित किया था। आपने वहां बैठक क्यों की? धनुष से पूछा, चकित।
अब हमारे पास पैसे की कमी है, इसलिए हमें हर पैसे का उपयोग बहुत सावधानी से करना चाहिए, कांगजिया ने धीरे से उत्तर दिया। अगर कुछ भी हो तो पैराडाइज मैनर शुरू करने के लिए बाहर से संबंधित व्यवसाय नहीं है। हमें कहा जा सकता है कि हम अपने संसाधनों का उपयोग कुछ अन्य प्रतिष्ठानों पर नहीं करते हैं। पिछली बार ओयांग लुलु ने अधिक शराब मांगने के लिए कहा था, वह बिल्कुल भी विनम्र नहीं थी, लेकिन फिर भी यह अभी भी बहुत अच्छा था कि हम कुछ लागत कम कर सकते हैं। खांसी खांसी। धनुष को यह सुनकर थोड़ा अजीब लगा। वह कांगजिया के लहजे से नाराज़गी का पता लगा सकता था। हालाँकि उन्होंने तुरंत एक और मामला याद किया। उसने सिर्फ़ इतना कहा कि वह थकी हुई है और छुट्टी मनाने के लिए विदेश जाना चाहती है। क्या यह उसके और ओयांग लुलु के बीच के मामले के कारण था? जैसा कि वह वहाँ तक सोच रहा था, उसके सिर में दर्द हुआ। स्त्री और पुरुष के बीच का संबंध बहुत जटिल था। उसने धनुष से बाणों को छुड़ा लिया था और अब उसके पीछे मुड़ने का कोई स्थान न था। उसे भी अंदर से लगा कि यह उसके साथ नाइंसाफी है। कामजिया की अभिव्यक्ति गहरी हो गई। धनुष के हावभाव को देखते हुए वह बता सकती थी कि ओयांग लुलु ने उससे जो कहा वह सही था। उसने इसके लिए बहुत पहले ही तैयारी कर ली थी और फिर भी तीव्र दुख और अवसाद अभी भी उसके दिल को भर रहा था। अंदर ही अंदर धनुष केवल आहें भर सकता था। उन्होंने महसूस किया कि यह उनके लिए चुप रहने का क्षण नहीं था। इसलिए वह खड़ा हुआ और उसका हाथ खींच लिया। तुम मुझे कहाँ ले जा रहे हो? जैसे ही धनुष ने कार की चाबी निकाली और कार को गेट तक पहुँचाया, आखिरकार कांग जिया ने पूछा, आप हमेशा कंपनी के प्रबंधन में व्यस्त रहे हैं। मुझे यकीन है कि आप शायद ही कभी खरीदारी करने जाते हैं। बस इस पूरी दोपहर के लिए काम के बारे में सब कुछ अलग रख दें। मैं आपके साथ घूमूँगा और खरीदारी करूँगा। कंगजिया धनुष के इरादे को जानती थी। यह उससे माफ़ी मांगने का उसका तरीका था। इसके बारे में बात करते हुए वह और धनुष वास्तव में काफ़ी लंबे समय से एक साथ थे, लेकिन जितनी बार वह उनके साथ घूमने और खरीदारी करने जा सके, वह बहुत कम थी। घूमना फिरना, शॉपिंग करना, खाना खाना और फ़िल्में देखना। दोपहर और शाम के दौरान धनुष और कांगजिया अविभाज्य थे, शंघाई के कई हलचल भरे इलाकों में अपने पदचिन्ह पीछे छोड़ते हुए। सुबह के शुरुआती घंटों में ही वे ब्लू स्टार विला कॉम्प्लेक्स में लौट आए और फिर पुरुष और महिला के बीच गतिविधि को अंजाम दिया, जिससे उनकी धधकती लपटें तब तक जलती रहीं जब तक कि वे थककर संतुष्ट नहीं हो गए। वे दोनों इस बात से अनजान थे कि जब वे पूरी तरह से संतुष्ट थे, तभी एक सफ़ेद बालों वाला युवक शंघाई के वेंज एवेन्यू पर एक होटल के आलिशान बिज़नेस रूम के अंदर सो भी नहीं सकता था, जो कड़वी अभिव्यक्ति के साथ धुआँ उड़ा रहा था। उसका नाम चेन जिक्स्यू था, जो झेजियांग प्रांत के सेन्युआन समूह का महाप्रबंधक था। दसियों अरबों की संपत्ति वाला एक धनी व्यक्ति, कई युवा पुरुषों की मूर्ति और महिलाओं की नज़र में एक आदर्श कुंवारा। क्या अर्धतैयार उत्पाद चल सकते हैं? एक हाथ से सिगरेट और दूसरे हाथ से पानी उबालते हुए उसकी भौहें तन गईं और वह व्यथित दिख रहा था। चीन में शीर्ष दस निर्माण कंपनियों में प्रवेश करने के लिए सेन्युआन समूह के लिए यह उनके मिडास हैंड से अविभाज्य था। लेकिन वह इस समय असहाय और अपनी बुद्धि से बाहर दिख रहा था। वह अभी भी युवा थे और वर्तमान में केवल उनतीस वर्ष के हैं।
आठ साल पहले वह सिर्फ़ एक युवा और तुनकमिजाज युवक था, जिसे झेजियांग प्रांत में अमीर और मध्यम वर्ग के सभी वंशजों का पूर्ण नेता माना जाता था। एक प्रतिष्ठा की पूरी गड़बड़ी लोग कह सकते हैं। उसने पहले सोचा था कि वह एक स्वतंत्र, फुर्सत और मुक्त जीवन जी सकता है, अपनी युवावस्था में पैसा बर्बाद कर सकता है और अपने सुखी जीवन का आनंद ले सकता है। लेकिन फिर उसके सिर के ऊपर का आकाश ढह गया। सेन्युआन समूह के पूर्व सीईओ, उनके पिता, ब्रेन हेमरेज से मर गए और भारी दबाव और बोझ अचानक उन पर आ गिरा। हालाँकि इससे वह नहीं गिरा, लेकिन चिंता के कारण उसके बाल रातों रात सफ़ेद हो गए। पचहत्तर परसेंट शेयरधारिता के उत्तराधिकार के अधिकार ने उन्हें नया सीईओ बना दिया था और कई लोग उनके उपहास का पात्र बनने की प्रतीक्षा कर रहे थे। इन आठ वर्षों में उन्होंने अपनी पिछली रेशमी पैंट की जीवन शैली को बदल दिया, पागलपन से विभिन्न प्रकार के ज्ञान सीखे और लगातार अपनी कमियों को पूरा किया। यह ऐसा था जैसे वह एक जादू के अधीन था और सम्मोहित था। पहले साल उन्होंने सेन्युआन समूह को इसके सीईओ के रूप में संभाला, उनकी कंपनी के स्टॉक इंडेक्स की कीमत एक बार में लगभग 20 परसेंट तेज़ी से गिर गई, जिससे इसकी संपत्ति गंभीर रूप से सिकुड़ गई। उनके कार्यभार संभालने के बाद दूसरे वर्ष में कंपनी के व्यय और आय में संतुलन आ गया और ब्रेक इवन बिंदु हासिल कर लिया। अपने तीसरे वर्ष में उन्होंने एक अत्यंत जोखिम भरा विलय किया, एक नई अचल संपत्ति का विकास और बिक्री की और अपने पहले वर्ष के घाटे को वापस अर्जित किया और अभी भी कुछ अधिशेष बचा था। चौथे वर्ष, पांचवा वर्ष, asterisk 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 asterisk. सेन्युआन समूह की लगातार बढ़ती आय नहीं रुकी और इसे आसमान छूना, भूमि का अधिग्रहण करना और हर जगह आवासीय क्षेत्रों का विकास करना, व्यावसायिक भवनों की बिक्री करना कहा जा सकता है। आठवें वर्ष में सेन्युआन समूह की कुल संपत्ति दस गुना बढ़ गई थी, जबकि चेन जिक्स्यू भी एक शानदार नाम के साथ एक प्रसिद्ध रियल एस्टेट टाइकून बन गया था। अंगूठी अंगूठी अंगूठी। उसके मोबाइल की रिंगटोन ने उसके दिमाग को पीछे खींच लिया, जिससे चेन जिक्स्यू के हाव भाव बदल गए। उसने जल्दी से कॉल स्वीकार कर लिया और गहरी आवाज में कहा, क्या तुमने इसे ढूंढ लिया? मेरे पास है। थोड़ी देर बाद चेन जिक्स्यू ने फोन काट दिया और फिर दूसरा सेल नंबर डायल किया। Asterisk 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 asterisk. Blue Star Villa complex. Dhanush अभी सो ही रहा था कि मोबाइल की रिंगटोन की आवाज से उसकी नींद खुल गई। उसने कंगजिया पर नजर डाली, जो अभी भी सो रही थी। उसके पास अपना फोन लेने के अलावा कोई चारा नहीं था। उसने देखा कि यह एक अपरिचित नंबर से कॉल था, इसलिए वह इसे स्वीकार करने से पहले थोड़ी देर के लिए हिचकिचाया और फिर कहा, धनुष बोल रहा है, यह कौन है? श्रीमान धनुष, इतनी देर रात आपको परेशान करने के लिए मुझे वास्तव में खेद है। मैं सेन्युआन ग्रुप का चेन जिक्स्यू हूं। बस मुझे बताओ कि तुम क्या कहना चाहते हो। धनुष का लहजा थोड़ा रूखा था। आखिरकार उसने बस एक कसरत की थी और थोड़ा थका हुआ था, जबकि शोर से जागने से पहले वह भी सो गया था, जिससे उसका मूड काफी खराब हो गया था। श्रीमान धनुष, इतनी देर रात आपको परेशान करने के लिए मुझे वास्तव में खेद है। मुझे पता है कि यह अनुचित है और मेरे पास ऐसा करने का कोई अधिकार नहीं है, लेकिन मेरे पास कोई अन्य विकल्प नहीं बचा है। क्या आप मुझसे मिलने के लिए कुछ समय निकाल सकते हैं? अब क्या आप मेरे साथ मजाक कर रहे हैं?
धनुष ने समय देखा तो देखा कि रात के ढाई बज रहे थे। चेन जिक्स्यू ने मुस्कुराते हुए जवाब दिया, मुझे डर है कि अगर मैं कल तक इंतजार करता हूं तो मुझे टेंडर से बाहर कर दिया जाएगा। आने वाला कल। धनुष को तब याद आया कि कल प्रोजेक्ट के लिए टेंडर था। उन्होंने यह भी याद किया कि कांगजिया ने शीर्ष दस घरेलू निर्माण कंपनियों को सूचीबद्ध किया था। सेन्युआन समूह उनमें से एक था और कंपनी के असली कर्णधार इसके सीईओ चेन जिक्स्यू थे। हालांकि देर रात हो चुकी थी। क्या वह उस परियोजना को प्राप्त करने के लिए पिछले दरवाजे से जाना चाहता था जिसका टेंडर होने वाला था? धनुष ने जवाब देने से पहले कई सेकंड सोचा, अब तुम कहाँ हो? मैं वेंज एवेन्यू पर होटल में हूं। मुझे नहीं पता कि वह कहाँ है। यदि आप मुझसे मिलना चाहते हैं तो एक घंटे के भीतर शंघाई विश्वविद्यालय जाएं। मैं प्रवेश द्वार पर तुम्हारी प्रतीक्षा कर रहा हूं। चालीस मिनट बाद शंघाई विश्वविद्यालय परिसर के प्रवेश द्वार पर धनुष बड़े करीने से कपड़े पहने हुए था क्योंकि वह अपनी कार के अंदर इंतजार कर रहा था और चुपचाप ऑनलाइन मिली जानकारी को पलट रहा था। यह सब चेन जिक्स्यू के रिज्यूमे और पोर्टफोलियो के बारे में था। सामग्री छोटी थी, लेकिन बहुत सारी हाइलाइट्स के साथ। इसे पढ़ने के बाद उन्हें यह भ्रम भी हो गया था कि इस चेन जिक्स्यू की तुलना उनसे की जा सकती है। वह एक ऐसा व्यक्ति था जिसने अपने व्यक्तित्व और स्वभाव को रातों रात बदल दिया था, किसी ऐसे व्यक्ति की पसंद जो विमानों को पार कर वापस लौट आया हो। मुख्यालय ने अभी एक और सूचना भेजी है, बॉस। खिड़की के बाहर खड़े मो आओ ने अपना टैबलेट धनुष को थमा दिया। इसे ग्रहण करने और गंभीरता से पढ़ने के बाद धनुष के हावभाव अत्यंत गंभीर हो गए। उन्हें उम्मीद नहीं थी कि एवरलास्टिंग फेस्ट हॉल में वास्तव में चेन जिक्स्यू के बारे में जानकारी होगी। जानकारी बहुत विस्तृत थी और यह स्पष्ट था कि रिकॉर्ड में कुछ ऐसे मामले थे जो जनता के लिए अज्ञात थे। शुद्ध यांग संविधान, साथ ही प्रतिभाशाली और प्रतिभाशाली। दस्तावेज पर अंतिम टिप्पणी धनुष के दिमाग में गूंज रही थी, जबकि उस नोट को लिखने वाला गुसियाओसुए था। गुसियाओसुए का नंबर डायल करने से पहले धनुष कुछ देर के लिए हिचकिचाया। फिर उन्होंने पूछा, चेन जिक्स्यू के बारे में जानकारी क्यों है? और तुमने उसे अनंत दावत हॉल में भर्ती क्यों नहीं किया? यह मास्टर ही थे जो संयोग से उनसे मिले थे जब वह एक बच्चे थे, ग्रैंड मास्टर गु सियाओसुए ने उत्तर दिया। उसने हमें चेन जिक्स्यू की स्थिति पर नजर रखने का आदेश दिया। लेकिन फिर मास्टर पूरे साल उत्कृष्ट पगोडा के अंदर रहे, जबकि मैं लोगों को उनकी जांच के लिए भेजने के लिए जिम्मेदार था। मैंने अंततः पाया कि उनका एक समस्याग्रस्त व्यक्तित्व था, इसलिए उन पुरुषों को आदेश दिया जिन्होंने उनकी जानकारी एकत्र की थी कि वे उन्हें अनंत दावत हॉल में भर्ती न करें। उनके व्यक्तित्व के साथ कोई समस्या। धनुष ने दस्तावेज को फिर से देखा और वहां गु सियाओसुए द्वारा लिखी गई एक टिप्पणी थी, रहस्यमय और मन की भविष्यवाणी करना असंभव, सतह के नीचे जंगली प्रकृति और अनियंत्रितता को वश में करना कठिन, समस्याओं से निपटते समय निर्मम और शातिर और अपरंपरागत जुगाड़ का सहारा लेना पसंद करता है। धनुष ने फोन रख दिया और मो आओ को टैबलेट वापस दे दी। फिर वह अपने आप से बड़बड़ाया, वह काफी अच्छी प्रतिभा है। अफसोस की बात है कि वह वास्तव में यहाँ पैदा हुआ था। क्या आप उसे वश में करना चाहते हैं? संयोग से बॉस मो आओ, जिसने उसकी अभिव्यक्ति को देखा, ने पूछा। धनुष थोड़ी देर के लिए चुप हो गया और अचानक मुस्कुराया और बोला, मैं चाहता हूं कि वह और अधिक निरीक्षण और जांच के दायरे में रहे। आजकल कुछ ही लोग मेरी दिलचस्पी जगा सकते हैं।
अगर कोई सुखद आश्चर्य होता है, शायद मैं करूँगा। कड़ाके की सर्दी बीत चुकी थी, लेकिन रात की हवा अभी भी ठंड से भरी हुई थी। स्ट्रीट लाइटों की मंद रोशनी में कुछ गौरियाँ फड़फड़ा रही थीं और उड़ रही थीं, ठंड का सामना करते हुए अपनी भूख मिटाने के लिए भोजन की तलाश कर रही थीं। जैसे ही उसकी सिगरेट जली, एक काले रंग की मर्सिडीज बेंच तेजी से चली और तेजी से धनुष की कार के सामने आकर रुकी। एक तगड़ा आदमी बाहर आया और पीछे का दरवाजा खोला। जैसे ही चेन जिक्स्यू बाहर आया और अपने काले विंडप्रूफ ओवरकोट को कसते हुए कागज का एक रोल लेकर धनुष की कार की ओर जा रहा था। नमस्कार श्री धनुष। चेन जिक्स्यू ने महसूस किया कि धनुष का कार से उतरने का इरादा नहीं था, इसलिए उनके पास झुकने और कहने के अलावा कोई विकल्प नहीं था। धनुष ने एक भावहीन अभिव्यक्ति पहनी थी। उसने खिड़की से सिगरेट का बट फेंका और चेन जिक्स्यू के चेहरे को थोड़ा बदला हुआ देखा, फिर उदासीनता से कहा, अगर आपको कुछ कहना है तो जल्दी से कहिए। मौसम ठंडा है और बिस्तर पर सोना बाहर की तुलना में कहीं अधिक आरामदेह है। एक पल के लिए चेन जिक्स्यू चुप हो गया। वह अचानक मुस्कुराया और बोला, श्रीमान धनुष, इतनी देर रात आपको परेशान करने के लिए मुझे बहुत खेद है। मैंने ऐसा क्यों किया? इसका मुख्य उद्देश्य आपकी कंपनी की निर्माण परियोजना से संबंधित है जो होने वाली है। एक कहावत यह भी है कि श्री धनुष ने भी सुना होगा कि नाजुक कार्यों में समय और धीमा श्रम लगता है, और आपकी कंपनी द्वारा केवल कम समय देने के कारण मैंने व्यक्तिगत रूप से खाका डिजाइन तैयार करने के लिए आर्किटेक्ट टीम का प्रभार लिया। हम इसका केवल साठ परसेंट ही पूरा कर सके। कृपया इसे देखें। धनुष ने लापरवाही से उसकी ओर देखा, फिर डिजाइन रोल ले लिया। जैसे ही उन्होंने रोल खोला और कुछ बार देखा तो उनकी दृष्टि तुरंत केंद्रित हो गई। डिजाइन धनुष द्वारा दिए गए मुख्य डिजाइन के अनुसार उत्कृष्ट कौशल के साथ उत्कृष्ट रूप से किया गया था। इसे सावधानी से अच्छी तरह से विभाजित और खंडित किया गया था, या तो फर्श की ऊंचाई, इमारतों का वितरण, वास्तुशिल्प डिजाइन और स्थान का उपयोग, ये सभी अच्छी तरह से किए गए और उत्कृष्ट थे। आधुनिक वास्तुशिल्प डिजाइन का केवल उथला ज्ञान होने के बावजूद धनुष अभी भी अचंभित महसूस करता था। दुर्भाग्य से यह एक अधूरा या बल्कि एक अर्धतैयार उत्पाद था। धनुष ने अन्य दर्जनों डिजाइन ड्राइंग का अवलोकन किया और फिर उन्हें फिर से रोल किया, इसे चेन जिक्स्यू को सौंप दिया और कहा, यहाँ बहुत ठंड है, चलो चैट करने के लिए कोई जगह ढूंढते हैं। चेन जिक्स्यू की आंखों में एक चमक भर गई क्योंकि वह बिना किसी हिचकिचाहट के अपनी कार में लौट आया। दोनों कारें 10 मिनट से भी कम समय तक चलीं और अंत में पास की एक सड़क पर 24 घंटे सुविधा स्टोर के प्रवेश द्वार पर रुक गईं। स्वागत। युवा और सुंदर महिला क्लर्क ने सिर उठाकर उनका अभिवादन किया। 24 घंटे चलने वाले इस सुविधा स्टोर में दो पुरुष और एक महिला क्लर्क थे और वे तीनों बहुत छोटे थे। हालांकि जब काउंटर पर मौजूद महिला क्लर्क ने धनुष को देखा तो वह आश्चर्य से कहने से पहले एक पल के लिए हल्के से खाली हो गई। धनुष। स्टोर में घुसे धनुष ने महिला क्लर्क की बात पर ध्यान नहीं दिया। जब उसने उसे अपना नाम पुकारते हुए सुना तो उसने दूर से उसकी ओर देखा। उसे उम्मीद नहीं थी कि महिला क्लर्क यी लियानियन निकलेगी। तुम यहाँ क्यों हो? धनुष को देखना ही लियानियन के लिए एक सुखद आश्चर्य था। थोड़ा शर्मिंदा होते हुए उसने कहा, मेरे पास पैसों की कमी है, इसलिए मैं अपना जीवन यापन करने के लिए काम कर रही हूँ। आप कैसे हैं?
तुम इस तरह देर रात बाहर कैसे निकली? मैं अभी अभी अपने एक मित्र के साथ कुछ बातों पर चर्चा करने के लिए बाहर आया हूँ। कभी नहीं सोचा था कि मैं तुमसे यहाँ मिलूँगा, तामजू ने कहा। अगर कुछ है तो बस मुझे बताएँ कि क्या आपके पास पैसे की कमी है। जब तक कि यह सात अंकों से कम है, मैं वादा करता हूँ कि आप बाद में मेरे लिए काम कर सकते हैं। यी लियानयान अपनी हँसी नहीं रोक सका। क्या आप मेरे वेतन का अग्रिम भुगतान करना चाहते हैं, संयोग से? हाँ, धनुष की पुष्टि की। नहीं, अगर एक सज्जन दान से नहीं खा सकते हैं तो मैं एक महिला के रूप में हूँ, यी लियानयान ने अपना सिर थोड़ा हिलाया। जब मैं आधिकारिक तौर पर आपके लिए काम करूँ तो मुझे मेरा वेतन दें। पास के पुरुष क्लर्कों ने अपने होठों को सिकोड़ लिया और तिरस्कारपूर्ण दृष्टि डाली। सात अंक। क्या बैल है? कुछ अमीर रेड इंडियन होने का नाटक कर रहे हैं। यदि आप यी लियानयान का समर्थन करना चाहते हैं और अपनी मालकिन के रूप में लेना चाहते हैं तो इसे सीधे कहें। उसे धोखा देने के लिए खाली शब्द क्यों? पाखंडी। दोनों ने सीधे तौर पर धनुष को अंदर ही अंदर लेबल कर दिया। धनुष ने चेन जिक्सियू को देखने के लिए अपना सिर घुमाया, जो अपनी पीठ के पीछे बिना कुछ बोले मुस्कुराता हुआ चेहरा पहने हुए था। उसने खिड़की के पास रखी एक मेज की ओर इशारा किया और कहा, यी लियानयान, हमें एक ओडेन और पानी की दो बोतलें दें। समझ गया। कृपया थोड़ी प्रतीक्षा करें। यी लियानियन मुस्कुराए और चले गए। धनुष और चेन जिक्सियू खिड़की के पास आए और टेबल पर बैठ गए। तब धनुष सीधे बोले, मैंने आपकी कंपनी द्वारा तैयार किए गए डिजाइन को देखा है और वे वास्तव में उत्कृष्ट हैं। लेकिन कुछ ऐसा है जो मुझे समझ नहीं आ रहा है। आपने अभी भी शंघाई आने की हिम्मत क्यों की जबकि आपने अभी तक इसे पूरा नहीं किया है? और तो और इतनी देर रात को तुमने मुझे इस तरह खोजने की हिम्मत भी की। यह लाभ और हित के लिए है, इसलिए आपको खोजने के लिए यहाँ आना जरूरी है, चेन जिक्सियू ने मुस्कुराते हुए कहा। लाभ हो, धनुष ने तिरस्कारपूर्ण भाव से टिप्पणी की। हर कोई लाभ प्राप्त करना चाहता है। लेकिन क्या आपको लगता है कि अब आप मुझे ढूंढकर केक का एक टुकड़ा काट सकते हैं? यह एक सरल सत्य है कि मैं जो कर रहा हूं वह अधूरा डिजाइन लेने के लिए एक मूर्ख का सपना है, और फिर भी मैं इस शानदार टैन कॉरपोरेशन की बड़ी परियोजना निविदा जीतना चाहता हूं। मैं इसके बारे में बहुत स्पष्ट हूं, क्योंकि मैं जानता हूं कि कोई भी कंपनी पूरी डिजाइन के बिना प्रोजेक्ट नहीं सौंपेगी। लेकिन मैं शर्त लगा रहा हूं और पता चला है कि मैंने पहले ही बाजी का चालीस परसेंट पा लिया है। ऐसा क्यों? धनुष ने दिलचस्पी से पूछा। मैंने तुम्हें फोन किया और रात के मध्य में तुम्हें अपना आरामदायक बिस्तर छोड़ने में सफल रहा। यह साबित करता है कि मैं लगभग बीस परसेंट सफल रहा हूं। फिर आपने अधूरे डिजाइन को देखा और बीस परसेंट जोड़ा। पिछले में जोड़ा गया, यह चालीस परसेंट है, चेन जिक्सियू ने मुस्कुराते हुए कहा। धनुष ने सिर हिलाया और कहा, आप बहुत आश्वस्त हैं, जिसकी मैं सराहना कर सकता हूं। तो मुझे सीधे बताओ, आप सीधे आए और मुझे देखने के लिए अपनी अर्धनिर्मित डिज़ाइन ले गए। क्या आप मुझे प्रभावित करने के लिए तैयार थे? चेन जिक्सियो ने खुद अनगिनत बार अपनी खुद की स्क्रिप्ट का पाठ किया था, इसलिए वे विश्वास के साथ जवाब दे सकते थे। मैग्निफिसेंट टैन कॉरपोरेशन एक औद्योगिक पार्क और मुख्यालय की एक बड़ी निर्माण परियोजना बनाने की योजना बना रहा है, जबकि मेरा सेन्युआन समूह केवल एक टुकड़ा कमाएगा, शुरू से अंत तक 100 मिलियन युआन। एक बार जब हम इस परियोजना को जीत लेते हैं और इसे शुरू कर देते हैं तो आपका मैग्निफिसेंट टैन कॉरपोरेशन परियोजना के लिए आवश्यक सभी पूंजीगत व्यय सहित पूरी परियोजना की सभी प्रक्रियाओं की निगरानी के लिए किसी को भेज सकता है। सौ करोड़। धनुष ने अपनी भौहें गहरी सिकोड़ लीं। उन्होंने उम्मीद नहीं की थी कि चेन जिक्सियू को केवल 100 मिलियन युआन चाहिए बहुत कम। उन्होंने कांगजिया के साथ की गई गणना के आधार पर मैग्निफिसेंट टैन कॉरपोरेशन के मुख्यालय और शंघाई में औद्योगिक पार्क का निर्माण निवेश कम से कम 10 बिलियन होना चाहिए। 10 अरब युआन मूल्य की परियोजना से 100 मिलियन की कमाई निश्चित रूप से कोई भी निर्माण कंपनी करने को तैयार नहीं थी। यह मामला इतना आसान नहीं होना चाहिए। नहीं, धनुष ने अवचेतन रूप से एक सिगरेट निकाली और चेन जिक्सियू ने तेजी से एक लाइटर लिया और उसके लिए उसे जला दिया। बॉस धनुष, आपके लिए इतनी कम उम्र में ऐसी उपलब्धियां हासिल करना यह साबित करता है कि आपकी बुद्धिमत्ता और बुद्धिमत्ता असाधारण है, चेन जिक्सियू ने कहा। मैं एक परिचय के रूप में मैग्निफिसेंट टैन कॉरपोरेशन के मुख्यालय और शंघाई में इमारतों के निर्माण के लिए आपकी योजना का उपयोग करना चाहता हूं, या आप इसे एक उपहार कह सकते हैं। जब तक boss Dhanush magnificent tan corporation की भविष्य की सभी निर्माण परियोजनाओं को मेरे सेन्युआन समूह को देने का वादा करते हैं। धनुष का चेहरा थोड़ा बदल गया था और उसकी आंखों में एक ठंडी चमक आ गई थी। उसने चेन जिक्सियू के सामने अपना फोन निकाला और जल्दी से एक सेल नंबर डायल किया। मैग्निफिसेंट टैन कॉरपोरेशन के सभी वरिष्ठ अधिकारियों का निरीक्षण करें। मैं जानना चाहता हूं कि कंपनी की शाखा विकास की नई योजना किसने लीक की है। समझा, फोन से ट्रांसमिटेड एवरलास्टिंग फेस्ट हॉल के इंटेलिजेंस चीफ की आवाज। चेन जिक्सियू शांत भाव से मुस्कुराती रही और धनुष के फोन कॉल खत्म होने तक इंतजार करती रही। फिर उन्होंने अपनी नाक को छुआ और मुस्कुराते हुए कहा, बॉस धनुष, आपकी कंपनी ने यह विकास योजना बनाई है और मुझे विश्वास है कि शंघाई में परियोजना और निवेश का पैमाना काफी बड़ा होगा। इसके अलावा सहयोगी भागीदारों की तलाश करना आपके लिए अपरिहार्य होगा। सच कहूं तो मेरा सेन्युआन समूह 20 से अधिक वर्षों से रियल एस्टेट व्यवसाय में लगा हुआ है और इसे चीन की शीर्ष 10 निर्माण कंपनियों में स्थान दिया जा सकता है। हालांकि मेरी कंपनी प्रीसेट में एक बाधा तक पहुंच गई है। अगर मैं इस स्थिति को तोड़ना चाहता हूं और अपने विकास को एक स्तर तक ले जाना चाहता हूं तो हमें दूसरा शॉर्टकट खोजना होगा और अपरंपरागत जुआ खेलना होगा। और आपका मैग्निफिसेंट टैन कॉरपोरेशन हमें कोई रास्ता दे सकता है। धनुष ने उदासीनता से कहा, फिर मैं आपसे कुछ पूछना चाहता हूं। क्या आप जानते हैं कि मेरी कंपनी कितनी शाखाएं और अनन्य स्टोर बनाने जा रही है?
मुझे इस बारे में पता नहीं है, चेन जिक्स्यू ने अपना सिर हिलाया। लेकिन मैं यह कहने की हिम्मत करता हूँ कि यह निश्चित रूप से बहुत कुछ होगा। धनुष ने मेज पर दस्तक दी और अपनी आँखें नीची करी और कहा, मान लीजिए कि मैं मैग्निफिसेंट टैंक कॉरपोरेशन के मुख्यालय और औद्योगिक पार्क की निर्माण परियोजना आपको सौंपता हूँ। क्या आप डरते नहीं हैं कि आपके जाने के बाद मैं अपनी प्रतिबद्धता वापस ले लूँगा निर्माण के साथ किया? ईमानदारी से कहूँ तो मैं यहाँ आपके चरित्र और नैतिक अखंडता पर दाव लगा रहा हूँ, चेन जिक्स्यू ने गंभीरता से कहा। धनुष ने लापरवाही से कहा कभी कभी किसी का चरित्र एक बार ध्यान देने योग्य नहीं होता है जब वह हितों और लाभों का सामना कर रहा हो। मैं शर्त लगा रहा हूँ कि आपका चरित्र दाव के लायक है, एक बार फिर चेन जिक्स्यू ने कहा। इसके अलावा, मैं आपको अपनी व्यक्तिगत गारंटी देता हूँ कि मेरा सेन्युआन समूह अनुवर्ती सहयोग में लालची नहीं होगा। हम वही लेंगे जो हमें कमाना चाहिए और हम अपने आप को इस बात के लिए बाध्य करेंगे कि हम ऐसी किसी भी चीज़ से एक पैसा भी न लें जो हमारी नहीं है। मैं अन्य निर्माण कंपनियों की तुलना में गारंटी दे सकता हूँ कि हम निश्चित रूप से किसी भी शाखा कार्यालय और मैग्निफिसेंट टैंक कॉरपोरेशन के विशेष स्टोर के निर्माण के लिए बजट को कम कर सकते हैं, लेकिन फिर भी परियोजना की गुणवत्ता सुनिश्चित कर सकते हैं। तो लाभ से आपका मतलब सिर्फ़ इतना है कि आप मात्रा के रास्ते पर जाना चाहते हैं, नहीं, धनुष ने उदासीनता से कहा। यह सही है, चेन जिक्स्यू ने दृढ़ता से सिर हिलाया। धनुष ने जवाब में सिर्फ़ सिर हिलाया। न केवल उसने उसे कोई वादा नहीं किया, बल्कि उसने यी लियानियन को देखा, जिसने मेज पर दो ओडेन सर्विंग्स रखे और मुस्कुराते हुए कहा, यह सामान बहुत अच्छा लगता है, मेरे पास पहले एक बार यह यहाँ था। तो पहले इसे आजमाने के बारे में क्या ख्याल है? चेन जिक्स्यू ने जवाब में सिर हिलाया। हालाँकि उसने इसे खा लिया, लेकिन जब उसने इसे निगला तो वह इसका स्वाद बिल्कुल नहीं ले सका। वह अंदर ही अंदर हिसाब लगा रहा था कि क्या धनुष को प्रभावित करने और उसे आगे बढ़ाने का मौका बढ़ गया है और प्रतिशत कितना होगा। धनुष ने चुपचाप उसकी सेवा को खा लिया और कभी कभी चेन जिक्स्यू के चेहरे पर नजरें गड़ाए हुए थे, उनके विचारशील रूप की छानबीन कर रहे थे। इसने चुपके से उसे हैरान कर दिया और थोड़ा पछतावा भी हुआ। जिस बात ने उसे आश्चर्यचकित किया, वह यह थी कि इस आदमी के पास वास्तव में वह क्षमता और पूंजी थी जो उसे संतुष्ट और प्रेरित करती थी। उसे जिस बात का पछतावा था, वह यह था कि चेन जिक्सू की बहुत अधिक महत्वाकांक्षा थी। हालाँकि वह महत्वाकांक्षा वाले लोगों से नहीं डरता था, फिर भी वह उस पर बहुत अधिक खर्च नहीं करना चाहता था। क्या मैं आपसे कोई बात पूछूँ? ओडेन की आधी कटोरी खत्म करने के बाद धनुष ने टिश्यू से अपना मुँह पोंछा और मुस्कुराते हुए कहा। चेन जिक्स्यू ने ओडेन को अपने मुँह में निगल लिया, फिर पानी की बोतल को टेबल पर रखा और उसे घूंट लिया। फिर उसने उत्तर दिया, कृपया पूछो, मैं जितना अच्छा कर सकता हूँ उत्तर दूँगा। अगर आपको भेड़िए और चील में से किसी एक को चुनना हो तो आप क्या चुनेंगे? धनुष से पूछा। मैं एक बाँस चुनूँगा, चेन जिक्स्यू ने बिना किसी हिचकिचाहट के कहा। क्यों? एक भेड़िया स्वभाव से जंगली होता है, हमेशा अपनी ताकत सख्त और दृढ़ के साथ। चौतरफा होता है, ठीक वैसे ही जैसे आपने आठ साल पहले शुरू किया था। हालाँकि एक चील वास्तव में आकाश में ऊँची उड़ान भर सकती है, लेकिन उसके पास भेड़िए का व्यक्तित्व नहीं है, और वह केवल अपनी जन्मजात क्षमता के आधार पर खाद्य श्रृंखला में जीवित रह सकती है। चील विशाल आकाश तक उड़ सकती है और जीवन के सभी क्षेत्रों और संवेदनशील प्राणियों को नीचे देख सकती है।
मैं इसके बजाय ऊँचा और अलग बैठना पसंद करूँगा। मैं एक भेड़िया नहीं बनना चाहता, भले ही। उसके पैक का एक अल्फ़ा। चेन जिक्सियू ने कहा। धनुष ने आ भरी। अगर यह एक भेड़िया होता तो भी उसे वश में करने का इरादा होता, लेकिन अगर यह एक चील होती तो यह इतना आसान नहीं होता। एक बाज को पकड़ने और वश में करने के लिए चौकस रहना पड़ता था ताकि चोंच और अंधा न हो जाए, और हालाँकि धनुष में खुद की रक्षा करने की क्षमता थी, वह इसके लिए बहुत अधिक समय बर्बाद नहीं करना चाहता था। और तो और चेन जिक्सियू के पास बहुत अधिक दौलत थी। यदि उसे कृषक बनना होता तो उसके पास संसाधनों के लिए होड़ करते हुए प्रतियोगिता में बने रहने के लिए पूंजी होती। धनुष के पृथ्वी पर लौटने के बाद उसने पाया कि वास्तव में यहाँ कई कीमती जड़ी बूटियाँ थीं, लेकिन वे कीमती जड़ी बूटियाँ सीमित थीं और वह और अधिक परेशानी नहीं जोड़ना चाहता था। यह वास्तव में अफसोस की बात है। धनुष ने अपना बटुआ निकाला और सौ बिल युआन लेकर टेबल पर रख दिया। फिर वह उठा और बोला, मैं आपको प्रोजेक्ट टेंडर पर देखूँगा। यह कहने के बाद उन्होंने ही लियानियन का अभिवादन किया और सीधे 24 घंटे चलने वाले सुविधा स्टोर से निकल गए। वह आश्चर्यजनक व्यापारिक सौदे में चेन जिक्सियू के साधनों को स्वीकार कर सकता था और उसकी क्षमता को भी पहचान सकता था, लेकिन वह उसे एक व्यक्ति के रूप में स्वीकार नहीं कर सकता था। चेन जिक्सियू उठे नहीं। उसके जाने से पहले धनुष के शब्दों को याद करते हुए उसके दिमाग के अंदर सभी प्रकार के विचार मंथन और घूमने लगे। हालाँकि उन्होंने यह भी महसूस किया कि धनुष ने उन्हें परियोजना की बोली में भाग लेने की अनुमति दी थी और अपने सेन्युआन समूह को चुनने की अत्यधिक संभावना थी, उनके अंतिम वाक्य से उनका क्या मतलब था? वह इसका पता नहीं लगा सका और इसने उसके मूड को कुछ उदास कर दिया। क्या आप ओडेन की एक और सेवा करना चाहेंगे, सर? ये लियानियन मुस्कुराते हुए चेहरे के साथ चेन जिक्सियू के सामने आए और धनुष द्वारा छोड़े गए डिस्पोजेबल भोजन के डिब्बे को साफ़ करने के बाद पूछा। चेन जिक्सियू ने उसके सुंदर चेहरे को देखने के लिए अपना सिर उठाया। अचानक उसका दिल हिल गया और उसने पूछा, क्या तुम ये लियानियन कहलाती हो? मैं चेन जिक्सियू हूँ, सेन्युआन। इसे भूल जाओ। अगर आप बुरा न माने तो बस मुझे बिग ब्रदर चेन बुलाएँ। ठीक है, आप कैसे हैं? भाई चेन ही लियानियन मुस्कुराया। चेन जिक्सियू ने सिर हिलाया और मुस्कुराते हुए कहा, क्या आप बैठकर बात करना चाहेंगे? यी लियानियान ने अनुपालन किया और धनुष द्वारा पहले इस्तेमाल की गई कुर्सी पर बैठ गया। वह फिर मुस्कुराई और बोली, भाई चेन को काफ़ी सक्षम आदमी होना चाहिए, है ना? मैंने अभी आपकी बातचीत सुनी। आप धनुष के साथ एक व्यापारिक साझेदारी करना चाहते हैं, है ना? चेन जिक्सियू को यह अजीब लगा, इसलिए उन्होंने पूछा, क्या इसका मतलब यह है कि मैं बहुत सक्षम हूँ क्योंकि मैं धनुष के साथ साझेदारी करना चाहता हूँ? बिल्कुल, यी लियानियन ने मुस्कुराते हुए कहा। धनुष बहुत काबिल इंसान है। यदि आपके पास कोई कौशल नहीं है तो वह संभवतः अपनी नींद कैसे खो सकता है और आपके साथ व्यापार पर चर्चा करने के लिए यहाँ आ सकता है। हालाँकि मैं बता सकता हूँ कि यह आप ही हैं जो आप दोनों के बीच की बातचीत को सुनने के बाद उससे पूछ रहे हैं। चेन जिक्सियू खुद को हंसे बिना नहीं रोक सके और कहा, यह सही है। यह मैं ही हूँ जो उससे मुझे आय का स्रोत और दौलत देने के लिए कह रहा है। आप अपने सपने को तब तक साकार कर सकते हैं जब तक आप ईमानदार हैं।
मैं यही मानता हूँ, ये लियानियन हंसे। धनुष के लिए वह, हालाँकि कभी कभी कुछ मामलों में उसका नरम पक्ष होता है। क्या आप शायद उसे बहुत अच्छी तरह से जानते हैं? हैरान होकर चेन जिक्सी से पूछा। ये लियानयान ने सिर हिलाने से पहले विचार किया और कहा, नहीं, मैं उसे अच्छी तरह से नहीं जानती। लेकिन मैं महसूस कर सकता हूँ कि उसका वह पक्ष कभी कभी चमकता है। भाई चेन, आप बहुत खूबसूरत आदमी हैं, लेकिन आपके पास धनुष जैसा आकर्षण नहीं है। मुझे पहले से याद है। ये लियानियन के शब्द अचानक रुक गए जैसे कि उन्हें एहसास हो गया था कि यह कुछ ऐसा था जिसे कहा नहीं जा सकता था। अंत में उसने कुछ अजीब अभिव्यक्ति के साथ कहा, मुझे याद आया जब धनुष ने मुझे बचाया था। चेन जिक्स्यू के मुँह के कोने पर एक मुस्कान आ गई और उसका उदास मन बेहतर के लिए बदल गया। शुरुआत करने के लिए उनका एक शांत व्यक्तित्व था और शायद ही कभी अजनबियों के साथ बेकार की बातें करते थे। लेकिन एक आवेग के रूप में वह इस समय यी लियानियान से बात करना चाहता था, इसलिए वह जाने की जल्दी में नहीं था। फिर उसने एक मुस्कान के साथ कहा, क्या आप मुझे बता सकते हैं कि उसके पास ऐसी कौन सी क्षमताएँ हैं कि वह आप जैसी सुंदर महिला के लिए एक रक्षक बन सकता है? मुझे क्षमा करें, मैं आपको यह नहीं बता सकता। यी लियानियान ने एक सूखी मुस्कान के साथ मना कर दिया। ओह, चेन जिक्स्यू ने उसे सीधे देखा। उसके द्वारा घूरे जाने से यी लियानियन थोड़ा स्तब्ध रह गया। वह मन ही मन पछता रही थी कि अभी अभी बहुत ज़्यादा बात कर ली। वह जल्दी से उठी और बोली, भाई चेन, मुझे नहीं लगता कि तुम एक बुरे व्यक्ति हो, इसलिए मैं कुछ बताने जा रही हूँ। धनुष के प्रति कभी भी कुत्सित विचार मत रखो, नहीं तो तुम बहुत दुखी हो जाओगे। इतना कहने के बाद वह तुरंत चेकआउट काउंटर पर लौट आई और चेन जिक्स्यू के निर्देश की ओर कभी नहीं देखा। चेन जिक्स्यू ने अपनी भौहों को थोड़ा टेढ़ा किया और अपनी दृष्टि वापस ले ली। उसकी आँखों ने प्रतिबिंबित किया कि वह सोच में पड़ गया। ये लियानयान जो रहस्य नहीं कहना चाहता था, वह शायद इसलिए था क्योंकि मामला सरल नहीं था। हालाँकि उनकी जिज्ञासा वास्तव में शांत थी, फिर भी उन्होंने आग्रह को दबा दिया। एस्ट्रिस्क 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 एस्ट्रिस्क। अगली सुबह जल्दी। जब धनुष नींद से जागा तो उसने पाया कि जो पहले उसके पास था वह गायब हो गया था। तैयार होने के बाद अपना चेहरा साफ किया और अपना मुँह कुल्ला किया। वह पहली मंजिल पर गया और फिर रसोई से कुछ आवाजें सुनी। जल्दी उठ जाओ, धनुष दरवाजे पर झुक गया और कंगजिया की पीठ को देखा, जो अब एप्रन पहने हुए थी और खाना बना रही थी। कांगजिया ने मुड़कर मुस्कुराते हुए कहा, क्या तुम नहीं थे जो देर रात उठे थे? अधिक क्यों नहीं सोते? आज हमें कुछ बहुत ही महत्वपूर्ण काम करना है। जल्दी उठना और मस्ती में शामिल होना सबसे अच्छा है, नहीं, धनुष हंसा। वैसे भी परियोजना निविदा के मेजबान अभी भी आप ही होंगे। मैं बस सुनूँगा और देखूँगा। कांगजिया ने मुस्कुराते हुए कहा, आप वास्तव में बिग बॉस के नरक हैं, हमेशा बेकार और लापरवाह। वैसे भी बस भोजन कक्ष में जाएँ और वहाँ थोड़ी देर प्रतीक्षा करें।
नाश्ता जल्द ही परोसा जाएगा। धनुष ने हालाँकि नहीं छोड़ा, लेकिन कहा, वैसे भी यह चेन जिक्स्यू था जिसने कल रात मुझे फोन किया था, इसलिए मैं उससे मिला था। कांगजिया दंग रह गई और उसने तुरंत पलटकर पूछा, वह आपसे क्या चाहता था? धनुष ने कहा, उनकी कंपनी सेन्युआन समूह ने अभी तक पूरा खाका तैयार नहीं किया है, लेकिन वह मेरे साथ एक सौदा करना चाहते थे। यह आदमी बहुत अच्छा है और मैं मानता हूं कि वह अब तक का सबसे अधिक व्यावसायिक प्रतिभा है जिसे मैंने कभी देखा है। मुझे आपको एक और मुद्दा भी बताना है। हमारे मैग्निफिसेंट टैंक कॉरपोरेशन की नवीनतम विकास योजना लीक हो गई है। क्या? कांगजिया का चेहरा बहुत बदल गया था और उसकी आंखों में हल्का सा गुस्सा था। धनुष ने कहा, मैंने पहले ही इसकी जांच के लिए किसी को भेजा है। मैग्निफिसेंट टैंक कॉरपोरेशन के सभी वरिष्ठ अधिकारियों की जांच की जाएगी और मुझे यकीन है कि परिणाम जल्द ही सामने आएंगे। मैं आपको जो बताना चाहता हूं वह यह है। सेन्युआन समूह ने समग्र ब्लूप्रिंट डिजाइन का एक बड़ा हिस्सा पूरा कर लिया है और मैंने इसके आधे से अधिक भाग को देख लिया है। उत्कृष्ट है। यदि आज की निविदा में कोई विशेष डिजाइन और कम बोली लगाने वाला नहीं है तो इस सेन्युआन समूह को चुनें। लेकिन यह कुछ तुच्छ नहीं है। कांगजिया की भौहें तन गईं। मुझे पता है। मैं समझ गया तुम्हारा क्या मतलब है, धनुष ने सिर हिलाया। लेकिन चेन जिक्स्यू ने मुझे अपना मूल विचार बताया और बोली लगाने के पीछे यह एक प्रकार का गुप्त उद्देश्य था। हालांकि शंघाई में काम की मात्रा काफी बड़ी होगी, लेकिन यह स्पष्ट है कि वह पूर्ण उच्च गुणवत्ता वाला ब्लूप्रिंट डिजाइन तैयार करना चाहता है और फिर भी उसके पास इसके लिए अधिक समय नहीं है। वह छोड़ना चाहता था, इसलिए उसने एक और विकल्प पेश किया। कुछ मिनटों के बाद धनुष ने चेन जिक्स्यू की योजना के बारे में बताया और अंत में निष्कर्ष निकाला, वह मुझ पर दाव लगाना चाहता है, फिर हम उसे जुआ खेलने देंगे। हम अपनी कंपनी के मुख्यालय और औद्योगिक पार्क का निर्माण उनके सेन्युआन समूह को सौंप देंगे। एक बार जब यह पूरा हो जाए तो उसे हमारे शाखा कार्यालयों और विशिष्ट स्टोरों के निर्माण के प्रबंधन में शामिल करें। जब तक वह लालची नहीं है, हमें बाद में उस पर दोबारा ध्यान देने की जरूरत नहीं है। कांगजिया ने मुस्कुराने से पहले थोड़ी देर के लिए गहराई से सोचा और कहा, आप इस मामले को बहुत सरल बना रहे हैं। यह चेन जिक्स्यू स्पष्ट रूप से समझता है कि हमें वर्ष की दूसरी छमाही में शाखा कार्यालय और अनन्य स्टोर स्थापित करने चाहिए, इसलिए उन्होंने यह अनुरोध किया। लेकिन आपको किसी बात को नजरअंदाज नहीं करना चाहिए। मैग्निफिसेंट टैंक कॉरपोरेशन के मुख्यालय और औद्योगिक पार्क का निर्माण आधे साल के भीतर पूरा करना असंभव है। एक साल भी काफी नहीं है। हमारे अनुमान के मुताबिक इसे कम से कम अगले साल के अंत तक पूरी तरह से पूरा किया जा सकता है। मुझे यह बात पता है। लेकिन फिर हम एक के बाद एक अलग अलग प्रांतों में अपने शाखा कार्यालयों और विशेष स्टोरों के निर्माण के मामले को भी बचा रहे हैं, है ना? ऐसा नहीं है कि हम उन सभी को एक साथ बना सकते हैं। हम सेन्युआन समूह को एक या दो प्रांतों में परियोजनाएं दे सकते हैं। पहले प्रांत में काम पूरा होने के बाद, और अगर यह कंपनी हमें दिन के उजाले में लूटने और लालची बनने की हिम्मत करती है, तो हम समय रहते सहयोग बंद कर सकते हैं।
कांगजिया ने इसके बारे में सोचा और कहा, यह वास्तव में काफी सही और उचित है। तो हो जाए। अगर आज अन्य बोलीदाताओं से कोई अच्छा आश्चर्य नहीं हुआ तो हम सेन्युआन समूह को चुनेंगे। नाश्ता काफी लजीज था और स्वाद में लाजवाब था। जब धनुष और कांगजिया अपना नाश्ता समाप्त कर चुके थे और स्वर्ग मनोर के लिए बाहर जाने की तैयारी कर रहे थे, एक बिन बुलाए मेहमान आया और धनुष की आज की सभी योजनाओं को बर्बाद कर दिया। आप यहाँ क्यों आए दादा? धनुष ने चिंतित दिखने वाले तांग गोशेंग को देखा और आश्चर्य भाव से पूछा, जबकि कांगजिया उसके सामने कुछ असहज दिख रही थी। तांग गोशेंग के साथ आने वाला व्यक्ति तांगमिन था। उसके चेहरे पर बेचैनी थी क्योंकि उसने धनुष को देखा। ऐसा लगता था कि वह कुछ बार बोलना चाहती थी लेकिन झिझक रही थी। कंगजिया और धनुष को एक साथ रहते हुए देखने के बावजूद इस समय उसके दिमाग में इस मुद्दे को लेकर कोई विचार नहीं था। चलो तुम्हारे अध्ययन कक्ष में बात करते हैं धनुष। ठीक है। धनुष तांग गोशेंग और तांग मिन को अध्ययन कक्ष में ले गया, जबकि कांगजिया चाय परोसने के लिए तैयार हुई। जब चाय वितरित की गई और तांग गोशेंग और तांग मिन को दी गई तो वह जाने के लिए तैयार हो गई। वहां बैठो, धनुष ने मेज के बगल वाली कुर्सी की ओर इशारा करते हुए कहा। कांगजिया सुस्त दिख रही थी और हिचकिचाते हुए आज्ञाकारी ढंग से चली गई। तांग गोशेंग हालांकि थोड़ा हैरान था। उसने कंगजिया को देखा और अपनी दृष्टि धनुष पर स्थानांतरित कर दी, इससे पहले कि वह धीरे से कहता, एक बड़ी घटना हुई। यह बड़ी संख्या में खुफिया कर्मियों और सैनिकों के साथ साथ सैकड़ों हजारों लोगों के जीवन के बारे में है। यह हमारे तांग परिवार की छिपी हुई शक्ति के जीवित रहने और नष्ट होने के बारे में भी है। धनुष का दिल धड़क उठा और उसने जो सुना उसे विश्वास नहीं हुआ। सभी को पता होना चाहिए कि अब शांति का युग था। इतनी गंभीर समस्या कैसे हो सकती है? बिल्कुल, क्या हुआ दादा? तांग गोशेंग हिचकिचा रहे थे। उन्होंने सैन्य न्याय और अनगिनत लोगों को पढ़ने के लिए जीवन भर बिताया। हालांकि वह देख सकता था कि कंगजिया और धनुष के बीच एक असामान्य रिश्ता था, वह नहीं जानता था कि क्या वह उस पर भरोसा कर सकता है, क्योंकि वह जो कहने जा रहा था वह अत्यंत महत्वपूर्ण था। समग्र रूप से स्थिति महत्वपूर्ण थी और स्वयं धनुष के संबंध में तो और भी महत्वपूर्ण थी। अपनी उत्कृष्ट बुद्धि के साथ धनुष ने तांग गोशेंग को एक बार फिर कंगजिया पर देखा और तुरंत समझ गया कि उसके मन में क्या है। फिर उन्होंने कहा, दादाजी, कांगजिया मेरी महिला है। एक कल्टीवेटर होने के अलावा कोई बहुत करीबी जिस पर मैं भरोसा कर सकता हूं। आप कुछ भी कहने में सहज महसूस कर सकते हैं। तांग गोशेंग और तांग मिन के लिए यह पहली बार था जब धनुष ने व्यक्तिगत रूप से इस तथ्य को स्वीकार किया कि उसके पास पहले से ही एक महिला थी। यहां तक कि बाहर के लोग भी जानते थे कि उनकी महिला मु वानिंग थी, उन्होंने इसे व्यक्तिगत रूप से कभी स्वीकार नहीं किया। इस समय पिता और बेटी ने एक दूसरे को देखा और अंत में कांगजिया को पूरी तरह से स्वीकार कर लिया। इसके अलावा वह एक कृषक थी। एक कल्टीवेटर के रूप में उसकी स्थिति से पता चलता है कि वह वास्तव में धनुष की सबसे प्रभावी सहायक थी। इस समय उन दोनों ने महसूस किया कि यह कोई आश्चर्य नहीं था कि धनुष मैग्निफिसेंट टैंक कॉरपोरेशन के प्रबंधन पर अपना अधिकार कांगजिया को हस्तांतरित कर सकता है।
लिटिल कांग, तुम मेरे टैंग परिवार की भावी बहू बनोगी। तांग गोशेंग ने कांग जिया को देखने के लिए अपना सिर घुमाया। इतना कहकर उसने सीधे धनुष की ओर देखा और धनुष की चाय की मेज पर रखी सिगरेट ले ली। टैंग परिवार की बहू। इस समय कांग जिया के दिल के अंदर एक बड़ी लहर उठी और उसका कोमल शरीर कई बार कांपने से खुद को रोक नहीं सका। आनंद के साथ तीव्र परमानंद ने उसे पहले से कहीं अधिक संतुष्ट महसूस कराया। वह धनुष की बहुत परवाह करती थी और स्वाभाविक रूप से तांग परिवार के बुजुर्गों से अनुमोदन प्राप्त करने की परवाह करती थी। वह कभी कभी इसके बारे में सोचती थी, लेकिन अपने सपने के सच होने की उम्मीद नहीं करती थी। किसी के स्नेह को गहरा करने के लिए कभी कभी बाहरी कारकों की आवश्यकता होती है और जो प्यार करना चाहते हैं और प्यार करना चाहते हैं, वे वास्तव में परवाह करेंगे। धनुष ने अभी अभी जो कहा, उसने वास्तव में उसे संतुष्ट किया, उसके लिए उसकी भावनाओं को गहरा किया। तांग गोशेंग ने सिगरेट जलाई और दो गहरे कश लिए। फिर उसने धीरे से कहा, इस बार मामला बहुत पेचीदा है। इसे बड़ी परेशानी कहा जा सकता है। इससे न केवल पूरे चीन को नुकसान होगा, बल्कि अगर इसे ठीक से नहीं संभाला गया तो टैंग परिवार को भी भारी नुकसान होगा। कृपया मुझे अनुमान मत लगाओ, दादाजी। बस सीधे मुद्दे पर आते हैं, धनुष ने कहा। क्या आप मिस्ट सोर्स आइलैंड के बारे में जानते हैं? तांग गोशेंग से पूछा। इसके बारे में कभी नहीं सुना, धनुष ने अपना सिर हिलाया। क्या हमारे पास चीन में ऐसा कोई द्वीप है? इससे पहले मुझे लगा कि यह अच्छी बात है कि देश ने इस द्वीप के अस्तित्व को छिपाने की कोशिश की, लेकिन मुझे ऐसी स्थिति आने की उम्मीद नहीं थी। तथ्य की बात के रूप में धुंध स्रोत द्वीप ताइवान के समुद्री क्षेत्र के बाहर लगभग 20 से 30 साल पहले अचानक दिखाई दिया, इससे लगभग 800 समुद्री मील दूर। जिस क्षण यह द्वीप प्रकट हुआ, देश ने तुरंत वहां बड़ी संख्या में सैनिकों, भूवैज्ञानिकों और जीव विज्ञानियों को भेजा। क्या आप जानते हैं कि ताइवान के बराबर आकार के इस द्वीप पर हमें क्या स्थिति मिली? यह पूरी तरह से ऊंचे पहाड़ों से बना है, जो कुंवारी आदिम जंगलों से भरे हुए हैं। पहले वहां कई जंगली जानवर थे, साथ ही बहुत सारे कीमती खनिज खजाने भी थे। यहाँ तक कि औषधीय जड़ी बूटियां भी वहां उगती थीं। कुछ उच्च सम्मानित पुराने चीनी चिकित्सकों के वहां जाने के बाद उन्होंने पुष्टि की कि कुछ जड़ी बूटियां हजारों साल पुरानी थीं। मैं खुद वहां गया था और द्वीप के केंद्र में पहाड़ की चोटी पर एक महल है। यह बहुत प्राचीन है, लेकिन अब तक कोई भी पर्वत की चोटी पर चढ़ने और उसमें उद्यम करने में सक्षम नहीं था। देश द्वारा गुप्त रूप से द्वीप के विकास को स्थापित करने के बाद मिस्ट सोर्स द्वीप पूरी तरह से हमारे देश के नियंत्रण में रहा है और अतीत में कुछ समय के लिए कुछ सैनिकों और शोधकर्ताओं के परिवारों के साथ बहुत सारे संभ्रांत सैनिक वहां तैनात हैं और अब पूरे धुंध स्रोत द्वीप में सैकड़ों हजारों लोग रहते हैं। यह कहते हुए तांग गोशेंग रुक गया और एक और सिगरेट ली। धनुष चौंक गया, यह कैसे संभव है कि धुंध स्रोत द्वीप को अभी भी इस युग में कड़ाई से गोपनीय रखा जाए? अन्य कारणों का उल्लेख किए बिना अकेले मीडिया की शक्ति ही वहां की स्थिति को उजागर करने के लिए पर्याप्त है, है ना? यह धुंध स्रोत द्वीप के अस्तित्व के जोखिम के कारण है कि कई देश घूर रहे हैं, तांग गोशेंग ने आह भरी। कई देशों ने कई साल पहले द्वीप पर कब्जा करने का प्रयास किया था, लेकिन हमारा देश वहां पहले से ही सैनिकों को तैनात कर चुका है, जबकि यह अभी भी हमारे समुद्री क्षेत्र में है, इसलिए उनके प्रयास विफल रहे हैं।
ताइवान भी वहाँ पैर जमाना चाहता था, लेकिन उन्हें दबा दिया गया और आखिरकार वे चुप रहना ही पसंद कर सके। यदि ऐसा है तो वास्तव में यह संकट क्या है? धनुष से पूछा। अपने गुस्से को दबाते हुए तांग गोशिंग ने जवाब दिया, उन विदेशी देशों ने हमेशा मिस्ट सोर्स आइलैंड की लालसा की है और यहाँ तक कि लोगों को वहाँ भेजने के लिए हर संभव कोशिश की है, लेकिन कोई बड़ी समस्या नहीं हुई क्योंकि समुद्र तट पर हमेशा बहुत सख्ती से पहरा दिया जाता है। हाल के वर्षों में, हालाँकि, उनमें से कुछ देश द्वीप में गहन घुसपैठ करने के लिए सेना का समर्थन कर रहे हैं। क्या अधिक है, इन विदेशी ताकतों के कई लोग अब वास्तव में बैरिकेड्स की खामियों के माध्यम से घुसपैठ कर रहे हैं और संख्या कम नहीं है। सिर्फ़ छह दिन पहले मिस्ट सोर्स आइलैंड का निवासी अचानक कोमा में गिर गया। वहाँ चिकित्सा कर्मियों द्वारा जाँच कराने पर पता चला कि यह वायरस के कारण हुआ है और संक्रमित पहले भी जगह जगह कई लोगों के संपर्क में आया था। इसलिए वायरस का संक्रमण बेहद भयानक गति से लगातार फैल रहा है। केवल चार दिनों में मिस्ट सोर्स द्वीप के 80 परसेंट निवासी संक्रमित हो गए। वहाँ का चौकीदार भी आज संक्रमित हो गया। उन सभी की राशि सैकड़ों हज़ारों लोगों तक है। हालाँकि देश ने पिछले कुछ दिनों में वहाँ सबसे अच्छे वायरस विशेषज्ञ भेजे, लेकिन वे अभी भी स्थिति से बेबस थे। अंत में कल बीजिंग के वरिष्ठ दिव्य चिकित्सक गुई जियान चौ भी वहाँ गए। यह वायरस कहाँ से आया? धनुष ने भ्रूभंग के साथ पूछा। दुनिया के सबसे खतरनाक संगठनों में से एक, स्टाइलिश क्लब, तांग गोशिंग ने गहरी आवाज़ में कहा। स्टाइलिश क्लब के कुछ लोगों ने द्वीप में घुसपैठ की और वायरस को पहले वाहक में इंजेक्ट किया। विदेशों में कुछ विदेशी ब्लैक मार्केट एंटीवायरस बेच रहे हैं, जिसे स्ट्रेंथिंग लिक्विड या कुछ और कहा जाता है। जिन लोगों को पहले से इस मज़बूत करने वाले तरल का इंजेक्शन लगाया गया है, वे फिर से वायरस से संक्रमित नहीं होंगे। इसलिए पिछले सात दिनों में स्टाइलिश क्लब और कुछ अन्य बलों के हज़ारों लोग मिस्ट सोर्स द्वीप पर उतरे हैं। तैनात सैनिकों की उन लोगों के साथ कई तीखी झड़पें हुई हैं और परिणामस्वरूप हमें काफ़ी नुकसान हुआ है। उन लोगों में कुछ ऐसे भी व्यक्ति हैं जो बहुत शक्तिशाली हैं। धनुष ने मेज पर अपनी मुट्ठी पटक दी और गुस्से में कहा, फिर से धिक्कार है स्टाइलिश क्लब को। इसका अस्तित्व और कुछ नहीं बल्कि एक संकट है। आप स्टाइलिश क्लब के बारे में जानते हैं? तांग गोशिंग ने निश्चित ध्यान से पूछा। धनुष की आँखों में एक ठंडी चमक आ गई। उन्होंने कहा, मैंने कुछ घटनाओं में स्टाइलिश क्लब के लोगों से निपटा और उन्हें हर बार मेरे खिलाफ नुकसान उठाना पड़ा। दादाजी, आप चाहते हैं कि मैं मिस्ट सोर्स आइलैंड जाऊँ? मेरे पास ऐसी योजना थी, लेकिन वहाँ की मौजूदा स्थिति बहुत खतरनाक है, तांग गोशिंग ने सिर हिलाया। एक और वायरस का खतरा है, जबकि विदेशों से विभिन्न ताकतें भी अपनी लालची आँखों को घूर रही हैं। मुझे भी अब चिंता हो रही है। आप उन चिंताओं को दूर कर सकते हैं, दादाजी, धनुष ने उनके शब्दों को बाधित किया और गंभीरता के साथ कहा। यह वायरस और कुछ नहीं बल्कि एक तुच्छ चीज़ है, इससे मुझे कोई नुकसान नहीं होगा। जहाँ तक उन विदेशी ताकतों की बात है, वे तब तक मेरे लिए कोई खतरा पैदा करने में सक्षम नहीं होंगी जब तक कि वे परमाणु का इस्तेमाल नहीं करती। तांग गोशेंग ने बिना कुछ बोले जवाब में सिर हिलाया। फिर उन्होंने कड़वाहट से कहा, हमारे परिवार के कुछ लोग मिस्ट सोर्स द्वीप पर हैं। सैन्य प्रशिक्षण शिविर में मार्शल कलाकारों की एक बटालियन मैंने आपके दूसरे दादाजी को गुप्त रूप से द्वीप पर स्थापित करने का आदेश दिया था।
जब आप वहां पहुंचें तो देश के पहले नेता के अधीन लोगों से संपर्क करें और फिर तांग हान को खोजने के लिए चुपचाप टैंग मैनर मार्शल स्कूल जाएं। यह तांग हान कौन है? धनुष से पूछा। वह तुम्हारे पहले चाचा की बेटी है, तांग गोशेंग ने उत्तर दिया। धनुष अचंभे में पड़ गया और उसने पूछा, पहले अंकल की एक बेटी है, मैं उसके बारे में कैसे नहीं जानता? तांग गोशेंग ने मुस्कुराते हुए कहा, मिस्ट सोर्स आइलैंड पर एक स्टेशन बनाने के लिए हमने जनता के सामने घोषणा की कि आपके पहले अंकल की बेटी की मृत्यु चार साल की उम्र में हो गई थी, लेकिन उसे वास्तव में मिस्ट सोर्स आइलैंड में गुप्त रूप से भेजा गया था। बचपन से ही विभिन्न प्रशिक्षणों से गुजरने के बाद जब वह 18 वर्ष की हुई तब तक उसने टैंग मैनर मार्शल स्कूल को सफलतापूर्वक संभाल लिया। इस बात को 11 साल हो गए हैं। वह बच्ची, वह हर दो साल में चुपके से बीजिंग लौट आती थी। वह अभी उनतीस साल की है, लेकिन वह केवल बारह बार ही लौटी है। हमारा परिवार उसका बहुत अधिक बकाया है। रहस्योद्घाटन ने धनुष के दिल में इस चचेरे भाई के प्रति गहरा सम्मान जगाया जिससे वह कभी नहीं मिला था। उसने सिर हिलाया और कहा, मैं समझता हूं दादाजी। टैंग मिन ने अपने बैग से दो चीजें लीं, शांति और सुरक्षित शब्दों वाली एक छोटी सी हरी किताब। दूसरा एक काला बिल्ला था जिस पर केवल खून की बूंद उकेरी गई थी। धनुष, यह हरी किताब राज्य सुरक्षा विभाग की पहचान का प्रमाण है जो आपके लिए किया गया था, जबकि यह बैज हमारे तांग परिवार की गुप्त शक्ति का संकेत है। इसे अपनी बहन के पास ले जाओ और वह स्वाभाविक रूप से तुम पर विश्वास करेगी, तांग मिन ने धीमी आवाज में कहा। धनुष ने जवाब में सिर हिलाया। एक पल के लिए झिझकने के बाद उसने पूछा, दादाजी, कोई और है जो चाहता है कि मैं आपके अलावा मिस्ट सोर्स आइलैंड जाऊं, है ना? कौन है ये? तांग गोशेंग और तांग मिन ने एक दूसरे को देखा, जैसे ही गोशेंग ने तुरंत एक कड़वी मुस्कान बिखेरी और कहा, वास्तव में मैं तुमसे कुछ नहीं छुपा सकता। वह सबसे ऊपर है। कौन सा? सबसे ऊंचा। धनुष ने आंखें मूंद लीं और पूछा, क्या कोई लाभ है? तांग गोशेंग ने कहा, सिर्फ एक वाक्य, बीती बातों को बीत जाने दो, हमेशा के लिए देश के प्रति वफादार रहो। धनुष अवाक रह गया। उसने अवचेतन रूप से एक सिगरेट ली और उसे जलाया। कुछ गहरे कश लेने के बाद वह मुस्कुराया और बोला, इस वरिष्ठ ने समझौता करना चुना और मुझे कार्य करने के लिए पूर्ण देश की शक्ति दी। अगर मेरा अनुमान सही है तो यह छोटी सी हरी किताब भी वापस नहीं ली जाएगी, है न? वास्तव में तांग गोशेंग जानता था कि उसका पोता स्मार्ट था और उसने तुरंत सिर हिलाया और मुस्कुराया। ठीक है, धनुष उठ खड़ा हुआ। ऐसा होने पर मैं काम लूंगा। मैं कब निकलूं? जितनी जल्दी हो सके, तांग गोशेंग ने कहा। शंघाई में गैरिसन बेस ने एक सैन्य हेलीकॉप्टर तैयार किया है। आप किसी भी समय उड़ान भर सकते हैं। धनुष ने फिर कंगजिया की ओर देखा और कहा, मैं आज के मामले में आपका साथ नहीं दे पाऊंगा। इसके अलावा मेरे ठिकाने का खुलासा कभी किसी को नहीं करना चाहिए। जब वह उठी तो कंगजिया के चेहरे पर गहरी चिंता और चिंता थी। फिर भी उसने अभी भी सिर हिलाया और कहा, कृपया अपनी सुरक्षा पर ध्यान दें।
मुझे पता है, धनुष ने उत्तर दिया। तांग गोशेंग और तांग मिन जाने की जल्दी में नहीं थे। उन्होंने धनुष की पीठ को देखा क्योंकि वह उसी समय आहें भरते हुए जल्दी से घर से निकला था। Asterisk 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 asterisk. Shanghai garrison base. Wu Zhenfeng जो अपनी सेना की वर्दी पहने हुए थे, लंबे समय से इंतजार कर रहे थे। वह एक वरिष्ठ कर्नल रैंक के साथ मिस्ट सोर्स आइलैंड गैरिसन के चीफ ऑफ स्टाफ थे। इससे पहले वह बस छुट्टी पर थे और छुट्टी पर बीजिंग लौट आए, लेकिन मिस्ट सोर्स द्वीप पर हुई बड़ी घटना ने उन्हें तांग गोशेंग को शंघाई ले जाने और शंघाई गैरिसन बेस पर खड़े होने का आदेश दिया। खड़े होकर किसी का इंतजार करना। वह नहीं जानता था कि वह किसकी प्रतीक्षा कर रहा था और न ही वह यह पता लगा सकता था कि इस व्यक्ति की किस तरह की पहचान थी, यहाँ तक कि उसे, जो एक वरिष्ठ कर्नल रैंक के साथ चीफ ऑफ स्टाफ था, प्रतीक्षा करने के लिए। हाँक हाँक। चार काली एसयूवी दूर से आई और सैन्य हेलीकॉप्टरों के एप्रन के पास खड़ी हो गई, जैसे ही काले सूट में एक बड़े आदमी ने कार का दरवाजा खोला। वू झेनफेंग की नजर फिर तीसरी कार के पिछले दरवाजे पर पड़ी। वह जानता था कि जो कोई सीधे बाहर से प्रवेश कर सकता है वह निश्चित रूप से एक शीर्ष अधिकारी है। इस बार धुंध स्रोत द्वीप पर जाकर धनुष बहुत सारे आदमी नहीं लाए। मो आओ के अलावा, जो आमतौर पर उसका पीछा करते थे, केवल दस अन्य गार्ड थे। यह जानते हुए भी कि वहां कई अज्ञात शत्रु हैं, उसे विश्वास था कि वह उन्हें पूरी तरह से नष्ट कर सकता है। बहरहाल गैरिसन बेस के रास्ते में उसने अभी भी कुछ फोन कॉल किए। क्लास इंचार्ज शिक्षक हान किंगवू के अलावा छुट्टी मांगते हुए उन्होंने जूयू और ली लाओशान से भी बात की, जो हाल ही में व्यस्त थे। उन्होंने कहा कि उन्हें बाद में उनके साथ पीने का समय मिल जाएगा। वह ली लाओशान को भोजन के लिए आमंत्रित करना चाहता था, लेकिन वह शंघाई छोड़ने की जल्दी में था, इसलिए समय से पहले उस आदमी को बुला लिया। जब धनुष कार से उतरे तो उन्होंने हु जेनफेंग की लंबी और सीधी मुद्रा देखी, जो अपनी सैन्य वर्दी में थे, और फिर सीधे उस आदमी की ओर बढ़े। उसके बाद उन्होंने हरी किताब निकाली और सीधे बोले, मैं धनुष हूं। हमें तुरंत धुंध स्रोत द्वीप पर जाने की जरूरत है। यह दस्तावेज है। वू झेनफेंग ने ग्रीन बुक ली और इसे कई बार देखा, कहा, मुझे अपने वरिष्ठ अधिकारी से इस सैन्य हेलीकॉप्टर का उपयोग करने के आदेश मिले हैं ताकि हमें नैनक्सिया प्रांत भेजा जा सके। इसके बाद हमें मिस्ट सोर्स आइलैंड के लिए एक जहाज पर चढ़ना होगा। यदि यात्रा सुचारू रूप से चलती है तो हम शाम से पहले वहां पहुंच जाएंगे। हम सीधे वहां नहीं उड़ सकते, धनुष ने भौहें चढ़ा ली। मिलिट्री एयरक्राफ्ट एग्रीमेंट के अनुसार कोई भी फ्लाइट मिस्ट सोर्स आइलैंड से नहीं आ सकती है, वू झेनफेंग ने अपना सिर हिलाया। एयर डिफेंस डिवीजन में मिस्ट सोर्स आइलैंड में एक अंतर्महाद्वीपीय सशस्त्र प्रणाली है। एक बार जब कोई विमान 400 मीटर की ऊंचाई के साथ लगभग 50 किलोमीटर की दूरी तय कर रहा होता है तो उसे दुश्मन के रूप में पहचाना जाएगा और मार गिराया जाएगा। सैन्य हेलीकॉप्टर भी अपवाद नहीं है। क्या वहां भी कोई लड़ाकू विमान नहीं है?
धनुष से पूछा। नहीं। बात यह है कि वहाँ कुछ गलत है, वू झेनफेंग ने अपना सिर हिलाया। यह क्या कुछ है? बिल्कुल, धनुष से पूछा। यह एक अजीब चुंबकीय क्षेत्र है जो मिस्ट सोर्स द्वीप के आसपास के क्षेत्र में दर्जनों किलोमीटर के क्षेत्र को कवर करता है। मापने के उपकरण वाली कोई भी इकाई क्षेत्र में प्रवेश करने पर खराब हो जाएगी। इसके अलावा धुंध स्रोत द्वीप के आसपास घना घना कोहरा है। हमने पाया कि जब से हमने द्वीप की खोज की है, तब से इस द्वीप का कोहरा हर दिन केवल दो घंटे के लिए छंट गया था। इसलिए हम केवल उन दो घंटों के दौरान मिस्ट सोर्स द्वीप में प्रवेश कर सकते हैं और बाहर निकल सकते हैं। क्या यह एक गठन सरणी है? धनुष ने कुछ सेकंड के लिए सोचा। फिर उसने सिर हिलाया और कहा, फिर इसे भूल जाओ। आओ चलें। वैसे भी क्या यह हेलीकॉप्टर इतने लोगों को ले जा सकता है? कॉकपिट में दो पायलटों के साथ केबिन में केवल दस लोग ही सवार हो सकते हैं। मुझे नहीं पता था कि आप अपने साथ कितने आदमियों को ले जा रहे होंगे, इसलिए मैंने मिलिट्री रीजन को ही इस हेलीकॉप्टर को तैयार करने के लिए कहा था। हालाँकि मैं अभी एक और जोड़ने के लिए आवेदन कर सकता हूँ, वू झेनफेंग ने कहा। फिर मुझे आपको परेशान करना पड़ेगा, धनुष ने सिर हिलाया। दो मिनट बाद दो सैन्य एसयूवी गर्जना करते हुए पास में ही रुक गईं और कैमो वर्दी में सात सैनिक कार से कूद गए। उन्होंने अपने लाए हुए कैमो बैग को नीचे रखा, वू झेनफेंग को सलाम किया और कहा, फैंटम कॉम्बैट स्क्वाड के कप्तान यू शुकिंग वरिष्ठ अधिकारी को रिपोर्ट कर रहे हैं, सर। समारोह में लौटने के बाद वू झेनफेंग मुस्कुराए और कहा, शीर्ष अधिकारियों से आदेश प्राप्त करने के बाद मुझे पता था कि मैं आपसे फिर से मिलूँगा, पुराने साथियों। आपके फैंटम स्पेशल कॉम्बैट दस्ते ने वर्षों से देश के लिए सराहनीय विशिष्ट सेवाएँ दी हैं और यहाँ तक कि वरिष्ठ अधिकारी भी आप सभी की प्रशंसा करते नहीं थक रहे हैं। यू शुकिंग ने मुस्कराते हुए कहा, सर, देश की सेवा करना हमारा कर्तव्य है। वू झेनफेंग ने सिर हिलाया और फैंटम स्पेशल कॉम्बैट स्क्वाड के अन्य छह सदस्यों पर उसकी निगाहें टिक गईं। फिर उन्होंने संतोष के साथ सिर हिलाया और मुस्कराते हुए कहा, मैं पूरी तरह से राहत महसूस कर रहा हूं कि आपकी विशेष अभियान टीम मेरे साथ मिस्ट सोर्स द्वीप पर आई है। शुकिंग, मैं आपको धनुष से मिलवाता हूं, जो धुंध स्रोत द्वीप पर घटनाओं के प्रभारी हैं। फैंटम स्पेशल कॉम्बैट स्क्वाड के सभी सदस्य अब उससे कमान संभालेंगे। यू शुकिंग की भौहें तन गईं, लेकिन फिर भी उन्होंने धनुष को सलाम किया। फैंटम स्पेशल कॉम्बैट स्क्वाड के कैप्टन you शुकिंग लीडर को रिपोर्ट कर रहे हैं, सर। उसके पीछे विशेष अभियान दल के अन्य छह सदस्यों की आँखों में थोड़ा गुस्सा था। वे बता सकते थे कि मो आओ और बाकी लोग बहुत असाधारण थे जब वे पहुँचे। इतना ही नहीं, वे अपने शरीर से एक हल्की खूनी गंध को भी सूंघ सकते थे, जिससे उन्हें भी खतरे का आभास होता था। लेकिन धनुष बहुत छोटा था। दस्ते ने हमेशा अकेले काम किया था और अब जब उन्हें अचानक एक अज्ञात युवक की कमान सौंपी गई, इससे वे बहुत असंतुष्ट थे। धनुष ने उदासीनता से सिर हिलाया और कहा, मुझे वास्तव में किसी अन्य सहायक की आवश्यकता नहीं है।
लेकिन चूँकि आप पहले ही आदेश स्वीकार कर चुके हैं, अगर मैं मना कर दूँ और आपको वापस भेज दूँ तो यह असभ्य होगा। जब हम मिस्ट सोर्स आइलैंड पर पहुंचेंगे तो मैं वहां के मिलिट्री सुपरवाइजर से बात करूंगा ताकि आपको बेस में रखा जा सके। यू शुकिंग की आंखों में एक ठंडी चमक आ गई और उन्होंने ठंडेपन से कहा, तुम पागल हो। धनुष ने अपना सिर हिलाया और सीधे उसकी उपेक्षा की। वह हु झेनफेंग की ओर गया और मो आओ, जिनशी और बाकी लोगों को सैन्य हेलीकॉप्टर में सवार होने के लिए ले गया और एवरलास्टिंग फेस्ट हॉल के केवल दो विशेषज्ञों को पीछे छोड़ दिया। केबिन में बैठने के बाद जूशा ने धनुष से धीमी आवाज में बात की। धनुष की भौहें तन गईं जब उसने पूछा, वह कब था? जब मुझे चूहा मिला, जूशा ने कहा। इस फैंटम स्पेशल कॉम्बैट स्क्वाड के एक सदस्य ने हमें ट्रैक किया और मेरे द्वारा इंटरसेप्ट किया गया। हालांकि उन्होंने मेरा रूप नहीं देखा, इसलिए उन्होंने मुझे नहीं पहचाना। धनुष ने मुस्कुराते हुए एक फ्लैश में समझा और कहा, ऐसा लगता है कि वे वही हैं जो शंघाई में सोए कंपनी के उन लोगों से लड़े थे। यदि हमारी विशेष पहचान के लिए नहीं तो यह प्रेत विशेष बल शायद आम लोगों के लिए बहुत शक्तिशाली माना जाता है। अगर मैं उनका सामना करता तो मैं इस पूरे दस्ते को नष्ट कर सकता था, जूशा ने उपहास किया। मुझे वह बकवास मत दो, है ना? धनुष ने फौरन उसकी खिल्ली उड़ाई। वे सिर्फ साधारण लोग हैं। आपकी क्या पहचान है? क्या आप उनसे अपनी तुलना करके बहुत अच्छा महसूस करते हैं? जूशा ने एक खोखली हंसी निकाली और अपना सिर झुका लिया, अब कुछ नहीं बोल रहा। सैन्य हेलीकॉप्टर के नीचे फैंटम स्पेशल कॉम्बैट स्क्वाड के एक सदस्य मो शियाओनान ने दो लोगों शुई गुई और ये शिसान को देखा और तुरंत पूछा, वरिष्ठ अधिकारी, वे वास्तव में क्या करते हैं? जो नहीं पूछना चाहिए वह मत पूछो। मैं खुद स्पष्ट नहीं हूं। हु झेनफेंग ने अपना सिर हिला दिया। आप उन्हें भी नहीं जानते? मो शियाओनान से पूछा। क्या इसका मतलब यह नहीं है कि हम तांग उपनाम वाले उस लड़के से आदेश लेंगे? यह मजाक है या कुछ और? यह एक आदेश है, गहरी आवाज में हु झेनफेंग को फटकार लगाई। ये शिसान ने मो शियाओनान को एक ठंडी दृष्टि से देखा और ठंडेपन से बोला, यदि तुम अपने उस अपमानजनक चेहरे के साथ हमारे बॉस के बारे में कुछ और कहने की हिम्मत करते हो तो मैं तुम्हें यहीं और अभी मार डालूंगा, भले ही तुम एक सैनिक हो। रोब जमाना? मो शियाओनान ने उपहास किया। मैं सोच रहा था कि वह किसी तरह का कोई बड़ा शीर्ष अधिकारी या कुछ और है, यह पता चला है कि वह सिर्फ एक बॉस है। हुह, हमारे वरिष्ठों के सिर का क्या हुआ? यह सोचने के लिए कि उन्होंने हमें एक व्यापारी के आदेश का पालन करने का आदेश दिया है। इसके अलावा बस उनके तेजतर्रार अंगरक्षक वास्तव में एक बहुत ही मजेदार कॉमेडी हैं। यू शुकिंग के चेहरे पर भी एक भद्दा भाव था, लेकिन उसने सोचा कि इससे भी बहुत कुछ होना चाहिए क्योंकि उसे लगता था कि एक शुद्ध व्यापारी के लिए यहां आने के लिए योग्य होना और उन्हें अधिकार प्राप्त करना भी असंभव है। उसने मो शियाओनान को घूर कर देखा और गहरी आवाज में उसे डांटा, चुप रहो। मो शियाओनान ने ये शीसान और शुई गुओ पर ठंडेपन से गुनगुनाया और उत्तेजक नजरों से देखा, अब बोल नहीं रहे थे। बीस मिनट बाद एक और सैन्य हेलीकॉप्टर तैयार था। हु झेनफेंग और बाकी लोगों के उसमें सवार होने के तुरंत बाद यह जल्दी से बादलों में गायब हो गया। दो घंटे से अधिक समय के बाद दो सैन्य हेलीकॉप्टर पहले ही नानक्सिया प्रांत गैरिसन बेस पर आ चुके थे, जबकि बेस ने खुद छह सैन्य जीपों को सैन्य बंदरगाह पर भेजने के लिए भेजा था।
लिबर्टी यात्री लाइनर। मध्यम आकार के इस लाइनर पर सवार होने के बाद वू झेनफेंग ने लाइनर पर लोगों से बात की और फिर सीधे मिस्ट सोर्स आइलैंड के लिए रवाना हुए। नानक्सिया प्रांत से मिस्ट सोर्स द्वीप जाने के लिए उन्हें ताइवान को बाईपास करना होगा, इसलिए यात्रा में बहुत समय लगा। शाम ढलने के बाद ही लाइनर आखिरकार एक धुंध भरे समुद्री क्षेत्र में प्रवेश कर पाया। दिलचस्प। धनुष डेक पर खड़े होकर धनुष ने हाथ जोड़कर चारों ओर देखा। वह स्पष्ट रूप से महसूस कर सकता था कि एक विशेष ऊर्जा किनारे से बह रही थी और यह कोहरे के अंदर निहित ऊर्जा होनी चाहिए। हालाँकि इस ऊर्जा की अस्थिरता का एक सक्रिय और स्थिर नियमित पैटर्न था जो एक प्राकृतिक गठन द्वारा नहीं बल्कि एक सरणी तकनीक द्वारा कृत्रिम रूप से बनाया गया था। धनुष बाद में अपनी सुरक्षा पर ध्यान देना। यह समुद्री क्षेत्र शांतिपूर्ण नहीं है। वू झेनफेंग अपने चेहरे पर एक फीकी मुस्कान के साथ केबिन से बाहर चला गया, जैसे ही उसने अगल खड़े होकर धनुष से बात की। धनुष ने अपना सिर घुमाया और पूछा, विस्तृत करने की देखभाल? इस समुद्री क्षेत्र में जंगली जानवर हैं। क्या आप जानते हैं कि एक जंगली जानवर क्या है? यह उस तरह का जंगली जानवर है जिसके पास सरल, बुद्धिमान दिमाग होता है, लेकिन इसकी हमला करने की शक्ति जंगली जानवरों की तुलना में कई गुना अधिक मज़बूत होती है, खासकर इस धुंधले क्षेत्र में जिसमें काली शार्क रहती हैं। सौभाग्य से हमारा जहाज़ स्टील का बना है। यदि एक लकड़ी की नाव इस क्षेत्र से गुजरती है तो वे काली शार्क निश्चित रूप से एक काटने में नाव के डेक को तोड़ने में सक्षम होंगी। किसी ने कभी इन काली शार्क का शिकार करने की कोशिश क्यों नहीं की? ऐसा नहीं है कि हमने कभी उनका शिकार नहीं किया। ये काली शार्क संख्या में बहुत बड़ी हैं और ये सामाजिक समूहों से भी संबंधित हैं। हर बार जब वे समूहों में दिखाई देते हैं तो उनमें से कम से कम सैकड़ों होंगे। यहाँ की पहरेदारी की सेना पहले भी कई बार सैनिकों को भेजकर उन्हें साफ करने के लिए भेज चुकी है, लेकिन उन्हें हमेशा लगता है कि वे उन्हें न तो मार सकते हैं और न ही नष्ट कर सकते हैं। धनुष ने सिर हिलाया और हल्के से कहा, जब धुंध स्रोत द्वीप पर संकट हल हो जाएगा तो मैं कुछ लोगों को उन्हें साफ करने में मदद करने के लिए भेजूँगा। मुझे डर है कि हम इस घटना के बाद फिर से इस द्वीप के बारे में समाचार को रोक नहीं पाएँगे, फिर भी बाहर से नागरिक अनिवार्य रूप से यहाँ आएँगे, इसलिए इस संकट को दूर करना जरूरी है। वू झेनफेंग का मुँह हिल गया और जब उसने धनुष को देखा तो उसकी आँखों में तिरस्कार था। उसने कई काबिल लोगों और कई शेखियों को देखा था, लेकिन उनमें से कोई भी इतना घमंडी नहीं था। यहाँ तक कि सेना भी इन काली शार्कों का सफाया नहीं कर पाई और फिर भी धनुष, जिसने उन्हें कभी देखा नहीं था, ने वास्तव में यहाँ ऐसे हास्यास्पद साड़ की शेखी बघारने का साहस किया। वह वास्तव में यह नहीं सोच पा रहा था कि मिस्ट सोर्स आइलैंड पर संकट को हल करने के लिए उच्च अधिकारी ऐसे साथी को क्यों भेजेंगे। जैसे ही लाइनर आगे बढ़ा, यह जल्दी से धूमिल क्षेत्र से गुजरा और दृष्टि के एक स्पष्ट क्षेत्र में प्रवेश किया, क्योंकि एक दूर का द्वीप तब उनकी दृष्टि की सीमा में देखा गया था। जब लाइनर ने द्वीप पर लंगर डाला, वू झेनफेंग ने व्यक्तिगत रूप से मास्क का एक बैच लिया। मुझे इसकी आवश्यकता नहीं है, धनुष ने हल्के से अपना सिर हिलाया। बकवास मत करो, धनुष, वू झेनफेंग ने गुस्से में कहा। मिस्ट सोर्स आइलैंड पर फैल रही वायरस की महामारी बहुत गंभीर है।
यदि यह इस जहाज़ पर प्रदान किए गए गैस मास्क के लिए नहीं होता तो मैं उन्हें पहनने के लिए अपने साथियों के पास ले जाता। बस जल्दी करो और इसे पहन लो। हम जहाज़ से उतरने वाले हैं। धनुष ने इसे नहीं लिया, अपने फिगर से पहले डेक के किनारे पर चलते हुए एक पल में आगे की ओर दौड़ पड़े। छह से अधिक मीटर की दौड़ लगाने के बाद उसने एक छलांग लगाई और सीधे किनारे की सड़क पर जा गिरा, जबकि मो आबू और अन्य लोगों ने उसका अनुसरण किया और तट पर भी कूद गए।